Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Astral Pet chapter तीन सौ इक्यानवे माइनस चार सौ। लियू परिवार का बुजुर्ग ठंडे पसीने से लथपथ होकर पीला पड़ गया। उस क्षण मृत्यु की अनुभूति ने उसकी इंद्रियों पर आक्रमण किया। वह सीधे मौत के मुंह में था। उन्होंने लियू तियानजोंग और अन्य बुजुर्गों से सुना था कि वरुण कितने शक्तिशाली थे और उन्होंने वीडियो में वरुण द्वारा प्रदर्शित उत्कृष्ट क्षमताओं को देखा था। लेकिन उन्हें इस दिन ही एहसास हुआ कि जो कहानियां उन्होंने सुनी थीं, वे बिल्कुल भी अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं थीं। यह युवक एक क्रूर राक्षस था। उस एक मुक्के ने बाकी लोगों को भी डरा दिया। बाकी दर्शक दंग रह गए। उन्होंने वरुण के वीडियो भी देखे थे, इसलिए वे मानसिक रूप से तैयार थे। लेकिन उस नजदीकी सीमा पर उन्हें वरुण की ताकत का अधिक प्रत्यक्ष एहसास हुआ था। मन ही मन वे वरुण को अपने बराबर मानने लगे। यह रहस्यमय समर्थक या युवक के लड़ाई के पालतू जानवरों के कारण नहीं था, यह उसकी ताकत के कारण था। चूंकि वेनरेबल द ब्लेड और टैंग रुयान वरुण के सबसे करीब बैठे थे, वे दो ही थे जिनके मन में सबसे ज्यादा भावनाएं थीं। वे वरुण को कुछ समय से जानते थे, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वह इतना भयावह हो सकता है। वेनरेबल द ब्लेड ने काफी प्रतिभाशाली लोगों से मुलाकात की थी और वह अपने आप में एक प्रतिभाशाली व्यक्ति थे। वह इसे समझ सकता था यदि वरुण एक नामित युद्ध पालतू योद्धा को डराने के लिए एक युद्ध पालतू जानवर का उपयोग कर रहा था, लेकिन अपनी ताकत का नहीं। वेनरेबल द ब्लेड को यह भी आश्चर्य हुआ कि क्या वरुण अपनी उम्र छिपा रहा था या अपनी रैंक का दिखावा कर रहा था। तांग रुयान की अभिव्यक्ति बेजान थी। वह जानती थी कि वरुण प्रतिभाशाली है, उससे भी ज्यादा। लेकिन इस समय जो कुछ हुआ उससे उसके प्रति उसका नजरिया टूट गया। फिर वह वरुण को ज्यादा महत्व देने की कोशिश कर रही थी और यह पता चला कि वह अभी भी लक्ष्य से बहुत दूर थी। इसके अलावा वह बता सकती थी कि यह व्यक्ति अभी भी कुछ ताकत छिपा रहा था। मिस्टर मिस्टर सु, कृपया हम पर नाराज न हो। लियू परिवार के दूसरे बुजुर्ग को भी बहुत पसीना आ रहा था। उसका मानना था कि अगर वरुण हत्या करने लगेगा तो शायद वहां भी उसे अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। आखिरकार स्टोर वरुण का क्षेत्र था। कई कमरे उनकी धारणा से बच सकते थे। कौन बता सकता है कि वहां अन्य शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा थे या नहीं। लियू परिवार के बुजुर्ग वरुण से अधिक सम्मान के साथ बात करने से खुद को नहीं रोक सके। हमने इस बारे में नहीं सोचा है। कृपया हमें हमारी गलतियों को सुधारने का एक और मौका दें। श्रीमान सु, आपको क्या चाहिए? कृपया हमें बताएं। कुछ भी। लियू परिवार के बुजुर्ग माफी मांगते हुए मुस्कुराए। वरुण ने खर्राटा लिया। कोई उसकी बात सुने इसके लिए उसे अपना आपा क्यों खोना पड़ा।
वे बुजुर्ग ऊंचे पदों पर थे और उनका कई लोगों और संसाधनों पर नियंत्रण था। हालांकि जरूरी नहीं कि वे सड़क पर खड़े किसी अनजान आदमी से ज्यादा होशियार हों। अतीत के सभी अनगिनत राजवंश ऐतिहासिक गलतियों की चेतावनियों पर ध्यान दे सकते थे, लेकिन वे उसी पुराने विनाशकारी रास्ते पर चलने से कभी क्यों नहीं बच सके? अज्ञानता और मूर्खता लोगों की स्थिति में कोई अंतर नहीं जानती थी। वे दो विशेषताएं मानव स्वभाव में निर्मित थीं और वे कभी भी खत्म नहीं होंगी क्योंकि लोगों के पास ज्ञान, पैसा या शक्ति थी। जो कोई भी उस स्वभाव को बदल सकता है वह हर मायने में एक संत, एक भगवान होगा। आप तब तक आश्वस्त होने से इनकार करते हैं जब तक आपका सामना गंभीर वास्तविकता से नहीं हो जाता। आपके लियू परिवार ने मेरे स्टोर से प्रतिस्पर्धा की और वह शुद्ध व्यवसाय था। मैं समझता हूं कोई रक्तपात या लोग नहीं मर रहे थे। हालांकि मैं अच्छी तरह जानता हूं कि आप क्या सोच रहे हैं। आपका लियू परिवार सोचता है कि मैं बर्बाद हो गया हूं। मुझे यह भी लगता है कि आपने गुप्त रूप से स्टार ऑर्गेनाइजेशन को एक संदेश भेजा है। वरुण ने उदासीनता से कहा, लेकिन यहाँ कुछ ऐसा है जो आपको जानना चाहिए। मुझमें उन्हें मारने का साहस है क्योंकि मैं प्रतिशोध से नहीं डरता। आपने मुझे बेवकूफ बनाया, आपको शर्म आनी चाहिए। दो बार बेवकूफ बना, यह शर्म की बात है। उन्हें मुझे हराने का मौका नहीं मिलेगा। वह दयालु व्यक्ति नहीं थे। मरे हुए लोगों के अराजक दायरे में उसने कितना खून देखा था और कितने अंधेरे से गुजरा था। वह कितनी बार मरा और जीवित हुआ। जब वह दुकान पर होता तो सारा गुस्सा अपने दिल में छिपा लेता। उसने क्रोध को अपने मन पर हावी होने से रोकने के लिए ऐसा किया क्योंकि वह उन लोगों को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता था जिनसे वह प्यार करता था। हालांकि उन्हें यह गुस्सा उन बाहरी लोगों के सामने छुपाना नहीं पड़ा। मैं तुम्हारे साथ तर्क कर सकता हूं, परंतु यदि तुम तर्क को नहीं सुनोगे तो मैं तुम्हें कांप दूंगा। दोनों बुजुर्गों को लगा कि वरुण की डरावनी बातें सुनकर उनके दिल भी कांप रहे हैं। उन्हें अंदर ही अंदर इस पूरे मामले पर पछतावा होने लगा था। उन्हें स्टोर मालिक को उकसाते रहने से बेहतर पता होना चाहिए था। वे अंदर ही अंदर रो रहे थे। स्टार संगठन यहां कब आएगा? वापस जाओ और अपने परिवार के मुखिया को बताओ। चूंकि आप उचित उपहार देने के इच्छुक नहीं हैं, तो वापस जाएं और क्षमायाचना के रूप में अपनी पारिवारिक संपत्ति का आधा हिस्सा मुझे दे दें। अन्यथा आज से लोंगजियांग बेस सिटी में कोई और लियू परिवार नहीं रहेगा। वरुण ने उन्हें चेतावनी दी। लियू परिवार के दो बुजुर्ग उसकी चेतावनी को श्रेय नहीं दे सके। वह उनकी पारिवारिक संपत्ति का आधा हिस्सा चाहता था। बाकी बुजुर्ग भी काफी सदमे में थे। किसी को अंदाजा नहीं था कि वरुण कितना लालची है। वह जो पूछ रहा था वह लियू परिवार को बहुत हद तक नष्ट कर सकता है। और यह सिर्फ इसलिए था क्योंकि लियू परिवार कंजूस था? नहीं। जल्द ही दूसरों को एहसास हुआ कि ऐसा इसलिए था क्योंकि लियू परिवार ने अपना रवैया बिल्कुल स्पष्ट कर दिया था। वे वरुण से घृणा करते थे और मानते थे कि वह जल्द ही नष्ट हो जाएगा, जिससे वरुण क्रोधित हो गए थे। दूसरा कारण लियू परिवार और वरुण के बीच पिछला विवाद था। वरुण बस एक ही बार में सारा हिसाब बराबर कर रहा था। यह आदमी, वरुण ने दावा किया कि वह इस विवाद को केवल व्यापारिक प्रतिस्पर्धा मानते हैं।
हालाँकि वास्तव में वह लियू परिवार को हमेशा के लिए नष्ट करने की कोशिश कर रहा था। वह बुरा आदमी था, लेकिन वह नैतिक रूप से ऊँचे स्थान पर खड़ा था। वह सबसे विश्वासघाती राजा था। एक पल के लिए बाकी बुज़ुर्ग वरुण की ओर घबराहट से देख रहे थे। अगर वरुण बुद्धिहीन राक्षस होता तो वे डर जाते। उसके जैसा कपटी व्यक्ति सबसे डरावना था। श्री सु वह उनके माथे से पसीना छलक उठा। दोनों बुज़ुर्गों को लगा कि वे मुसीबतों के तालाब में कदम रख रहे हैं। अगर उन्हें पता होता कि ऐसा होगा तो उन्होंने दस ड्रैगन अंडे तैयार किए होते, एक की तो बात ही छोड़िए। इसके अलावा वरुण ने ये चेतावनी सबके सामने भी कही थी। उसे अपना वादा पूरा करना होगा, अन्यथा वह अपना अधिकार खो देगा। यदि वह लियू परिवार को अपनी पारिवारिक संपत्ति का आधा हिस्सा छोड़ने के लिए मजबूर करता है तो लियू परिवार अब पाँच प्रमुख परिवारों में से एक के रूप में नहीं गिना जाएगा, और जो कुछ भी उनके पास बचा था वह अंततः अन्य परिवारों द्वारा नरभक्षण कर लिया जाएगा। दूसरा विकल्प लियू परिवार के लिए लोंगजियांग बेस सिटी को छोड़ना और राख से उठना था। लेकिन लियू परिवार के लिए यह और भी कठिन होगा। लियू परिवार के दो बुज़ुर्गों को ऐसा महसूस हुआ जैसे उनकी पीठ पर कोई शारीरिक बोझ था, इतना कि वे सीधे खड़े नहीं हो सकते थे। ठीक उसी समय बाहर से एक तेज आवाज़ आई, यहाँ कुछ मज़ेदार चल रहा है। उस आवाज़ ने सभी को हैरान कर दिया। उन्होंने नज़रें घुमाई, तभी देखा कि एक मज़बूत आदमी आया था। इससे पहले कि सभी को पता चलता, वह बाहर सीढ़ियों पर खड़ा था। वह आदमी लगभग दो मीटर लंबा था, एक मीनार की तरह। वह मर्दाना किस्म का था, उसने काली, बिना आस्तीन की टी शर्ट पहनी हुई थी। वह अपनी पीठ पर लोहे का एक बड़ा हथौड़ा रखता था, वह आदमी दमघोंटू माहौल पैदा कर रहा था। जब स्टोर के अंदर मौजूद लोगों ने इस आदमी को देखा तो उन्हें लगा कि सारी रोशनी निगल ली गई है। वेनरेबल द ब्लेड आश्चर्यचकित रह गया। वह इस आदमी को जानता था। उपमहाद्वीप ज़िले में सबसे प्रसिद्ध शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धाओं में से एक। शस्त्रों के राजा। इस शख्स को देखकर किन शुहाई भी हैरान रह गईं। अगले सेकंड में वह पीला पड़ गया और उसने तेज़ी से वरुण की ओर देखा। स्टार संगठन आ गया था। यह एलिट लीग के अगले दिन था। हथियारों का राजा लोंगजियांग बेस सिटी आया था और वरुण के स्टोर पर पहुँचा। किन शुहाई रंगीन थी। वरुण के स्टोर में इतने सारे लोग बैठे हुए थे। इन सबको यहाँ देखकर स्टार ऑर्गेनाइजेशन क्या सोचेगा? उस आदमी का आना वरुण के लिए भी आश्चर्यचकित करने वाला था। एक सेकंड की स्तब्धता के बाद वरुण ने अनुमान लगाया कि वह व्यक्ति शीर्षक रैंक के शिखर पर था। शीर्षक पद के शिखर पर उनकी मुलाकात कई अन्य लोगों से हुई थी। जिन लोगों से वह स्वर्ग की परीक्षा का लालच कर रहा था, वे सभी शीर्षक रैंक के शिखर पर थे, सबसे अच्छे जो स्वर्ग की परीक्षा की पुकार को समझने में सक्षम थे। क्या यह व्यक्ति टैन परिवार या स्टार संगठन से है? वरुण ने तांग रुयान पर नज़र डाली। केवल यह देखने के लिए कि वह भ्रमित थी। तब उन्हें यकीन हो गया कि वह आदमी स्टार ऑर्गेनाइजेशन से था। वह जानता था कि हत्या के इरादे की झलक के कारण वह ग्राहक नहीं था। हत्या का वह इरादा बहुत अच्छी तरह छुपाया गया था। हालाँकि वरुण ऐसी चीज़ों के प्रति बहुत संवेदनशील थे। यहाँ तक कि आदरणीय ब्लेड भी उतना संवेदनशील नहीं हो सकता जितना वह था। उस मोर्चे पर वरुण अपनी प्रवृत्ति के प्रति आश्वस्त थे। हम आदरणीय ब्लेड।
दरवाजे के पास खड़े मजबूत आदमी ने तुरंत वेनरेबल द ब्लेड और वरुण को देखा जो सोफे पर बैठे थे। वरुण को वहां देखकर उसे कोई आश्चर्य नहीं हुआ क्योंकि वह वही व्यक्ति था जिसे वह ढूंढ रहा था। लेकिन वेनेरेबल द ब्लेड उसके साथ क्यों रहेगा? शस्त्र राजा की आंखें झपकी। आदरणीय ब्लेड ने युआन तियानचेन के लिए काम किया। तो क्या स्टोर और युआन तियानचेन के बीच कोई संबंध था? इससे चीजें जटिल हो जाएंगी। वह अभी भी उस धारणा के बारे में अनिश्चित था। युआन तियानचेन के लोग आमतौर पर स्टार संगठन को अपमानित करने से बचते थे, जब तक कि कोई गहरी नफरत न हो। आखिरकार स्टार ऑर्गेनाइजेशन के दिवंगत प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा एक समय युआन तियानचेन के करीबी थे। अजीब। जब ताकतवर आदमी चीजों को समझने की कोशिश कर रहा था, वेनरेबल द ब्लेड खड़ा हुआ और ताकतवर आदमी से मिलने गया। भाई जी, मुझे लगा कि आप उत्तर में रसातल के कुएं की रखवाली कर रहे हैं। क्या तुम्हें यहां लाया? दो अन्य शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा उस ताकतवर आदमी के पीछे खड़े थे, लेकिन उसने उन्हें रोक दिया था, इसलिए एक पल के लिए भी किसी ने उन दोनों पर ध्यान नहीं दिया। जब दोनों ने वेनरेबल द ब्लेड को देखा तो दोनों आश्चर्यचकित रह गए और उन्होंने मजबूत आदमी की अटकलों को साझा किया। मुझे प्रश्न पूछने वाला व्यक्ति होना चाहिए। तुम यहां क्यों हो? वेनरेबल द ब्लेड के सवाल से जी गंगे बता सकते हैं कि वेनरेबल को उस युवक और स्टार ऑर्गेनाइजेशन के बीच संघर्ष के बारे में पता नहीं था, अन्यथा वह इतनी उबाऊ बातचीत शुरू नहीं करता। आदरणीय ब्लेड ने अपनी आंखें घुमाईं। वह उस शर्मनाक वजह से वहां थे। उनका मानना था कि जी गंगे संभवतः इसी कारण से वहां थे, अन्यथा माननीय शस्त्रागार राजा उस दूरस्थ आधार शहर के ऐसे जर्जर स्टोर में क्यों आते? स्पष्ट मत पूछो। जब से आप आ गए हैं तो अंदर आइए, वेनरेबल द ब्लेड ने क्रोधपूर्वक कहा। वह बिना किसी हिचकिचाहट के मुड़ा और वापस वहीं चला गया जहां वरुण था। जी गंगे, क्या स्पष्ट था? उन्हें जल्द ही एहसास हुआ कि वेनरेबल द ब्लेड ने उनकी यात्रा का कारण गलत समझा था। वह तो और भी अधिक चकित करने वाला था। जी गंगे ने चारों ओर देखा और स्टोर में कई शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा देखे। दिलचस्प। अंदर जाने से पहले ही उसने उन उपस्थिति को महसूस कर लिया था, लेकिन उसने उन्हें गंभीरता से नहीं लिया क्योंकि उनमें से कोई भी शीर्षक वाली रैंक के शिखर पर नहीं था। केवल वही लोग जो उसके लिए मायने रखते थे, वे थे वेनरेबल द ब्लेड और वह युवक। आपको मिस्टर सु होना चाहिए। जी गंगे एक सौम्य मुस्कान के साथ अंदर आई। इससे पहले कि वह वरुण के स्टोर के बारे में विशेष जानकारी प्राप्त कर पाता, उसने उससे सीधे सवाल न करने का फैसला किया। वरुण ने सहजता से पूछा, क्या आप यहाँ कुछ खरीदने आए हैं या किसी को ढूंढने आए हैं? जी गंगे को यह सुनकर आश्चर्य नहीं हुआ कि वरुण जानता था कि वह कौन था। बेशक बाद वाला। मुझे आश्चर्य है, क्या वह व्यक्ति ठीक है? वे मुस्करा उठे। वरुण ने मौन मुस्कान के साथ उत्तर दिया, इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। यह बात वरुण ने अनकहा छोड़ दी। उपस्थित अन्य बुजुर्ग लोग होश में आ गए थे। वे यह देखकर चौंक गए कि वेनेरेबल ब्लेड उस ताकतवर आदमी का स्वागत करने के लिए खड़ा था। आदरणीय ब्लेड जाकर किसी का अभिवादन नहीं करेगा। इसके अलावा उस ताकतवर आदमी ने कमरे में काफी तनाव पैदा कर दिया था। क्या वह स्टार संगठन से है?
वे केवल एक आदमी को ही क्यों भेजेंगे? जी, क्या वह शस्त्रों का राजा जी गंगे है? बुजुर्ग चिंतित और सशंकित थे। जी गंगे ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। उसकी आंखों में शीतलता की चमक उभर आई। उसने दुकान के चारों ओर नजर दौड़ाई और तुरंत कुछ अजीबता देखी। जब से वह पहली बार दरवाजे पर आया, तभी से कुछ उसे परेशान करने लगा था। दो ड्रैगन मूर्तियां जीवित लग रही थीं। उनकी जीवंतता और खतरनाक अनुभूति ने उसे महसूस कराया कि उसका सामना दो जीवित सांस लेते जानवरों से हो रहा है। वह दुकान मूर्तियों से भी अधिक विचित्र थी। उसे बंद कमरों का एहसास ही नहीं हो पा रहा था। वे स्थान जो उसकी इंद्रियों को अवरुद्ध कर सकते थे, वे आम तौर पर महत्वपूर्ण स्थान या स्थान थे जहां शिखर पर युद्ध के पालतू योद्धाओं ने मुहरें स्थापित की थीं। लेकिन यह महज एक पालतू जानवर की दुकान थी। स्टोर में ऐसा क्या हो सकता है जिसके लिए इस स्तर की गोपनीयता की आवश्यकता है? उस विचित्रता ने उसे और भी भ्रमित कर दिया। उन्होंने सिर्फ इसलिए अपना आपा नहीं खोया क्योंकि वरुण अहंकारी थे। उसने वरुण की आंखों में आंखें डालकर कहा, वरुण भाई, मैं स्टार ऑर्गेनाइजेशन जी गंगे का सदस्य हूं। मैं आज यहाँ एक लड़की को लेने आया हूं जिसे हमारा संगठन तैयार कर रहा है। चूंकि वह आपके साथ है, मुझे आशा है कि आप मुझे उसे प्राप्त करने देंगे। हमें घटना के बारे में पता चला है। जो बीत गई सो बात गई। आप क्या सोचते हैं? परिवार के अन्य बुजुर्ग अवाक आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखने लगे। उनके पास उस व्यक्ति की पहचान के बारे में कुछ सिद्धांत थे, लेकिन वे वास्तव में उसके स्टार संगठन का प्रतिनिधित्व करने के बारे में अनिश्चित थे। वास्तविक सदस्य होने का तो जिक्र ही नहीं। उसे शीर्षक रैंक के शिखर पर होना था। जी गंगे को इतनी विनम्रता से व्यवहार करते देखना और भी अजीब बात थी। उन्होंने स्टार ऑर्गेनाइजेशन के आगमन के दृश्य को इस तरह चित्रित नहीं किया था। स्टार संगठन कब से इतना दयालु हो गया? आदरणीय ब्लेड को वरुण ने बैठाया था। जी गंगे की बातें सुनने के बाद वह आश्चर्य से वरुण की ओर देखने से खुद को नहीं रोक सका। उसे एहसास हुआ कि उसने जी गंगे को गलत समझा था। पता चला कि जी गंगे वहां थी किसी को रिहा कराने के लिए। कहने का तात्पर्य यह था कि वरुण और स्टार ऑर्गेनाइजेशन के बीच कुछ हुआ था। वेनरेबल द ब्लेड ने खुद से कहा, यात्रा करने के लिए यह कितना बुरा दिन है। सबसे पहले वे स्थानीय शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा आए और फिर स्टार संगठन से जी गंगे आए। वरुण हाल ही में क्या कर रहे हैं? उसने ढेर सारी परेशानियां पैदा की होंगी। इसके अलावा यदि जी गंगे और वरुण के बीच लड़ाई होती तो वेनरेबल द ब्लेड का मानना था कि वरुण को नुकसान होगा। आखिरकार युआन तियानचेन की भी दुकान में लगभग जान चली गई थी। एक बार जब स्टार संगठन के साथ कुछ बुरा हुआ तो तितली प्रभाव शुरू हो जाएगा। उपमहाद्वीप जिले की पूरी राजनीतिक संरचना बहुत अच्छी तरह से बदल सकती है और अन्य आपदाएं आ सकती हैं। वरुण हर चीज को नियंत्रित करने में सक्षम था। उस विचार पर वेनरेबल द ब्लेड भी घबराए बिना नहीं रह सका। तांगरुयान एक नौकरानी की तरह उनके पीछे खड़ी थी। वह जी गंगे की बातों से आश्चर्यचकित थी। जल्द ही वह आश्चर्य खुशी में बदल गया। वह यहाँ यान बिंग्यू के लिए थे। यह पता चला कि टैंग परिवार के जाने से पहले स्टार ऑर्गेनाइजेशन वहां गया था। जब वह यान बिंग्यू को ले गया तो वह यान बिंग्यू के साथ हुए समझौते के अनुसार भी जा सकती थी।
मैं दुख की इस खाई से निकलने वाला हूँ। तांग रुयान गुप्त रूप से खुशियां मना रहा था। मैं कैसे विश्वास कर सकता हूं कि आप अपनी बात के पक्के आदमी हैं? वरुण को इसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं लग रही थी। मैंने तुम्हें उसे ले जाने दिया और मैं बिना किसी बंधक के रह जाऊंगा। इससे आपके लिए चीजें आसान हो जाएंगी, है ना? जी गंगे ने भौहें चढ़ा दी। दरअसल यही उसकी योजना थी। अपना वादा पूरा करें। अगर वरुण मर जाता तो उसे ऐसा करने की जरूरत नहीं थी। लेकिन इससे पहले कि उसे स्टोर के बारे में सब कुछ पता चल जाए, वह इतनी जल्दी हिंसा का सहारा नहीं लेगा। यान बिंग्यू के लिए पूछकर वह पहले स्टार संगठन के लिए कुछ गरिमा बचाना चाहता था। आपको मुझ पर भरोसा दिलाने के लिए मैं क्या कर सकता हूं? जी गंगे ने पूछा। वरुण मुस्कुराया। मुझे आप पर भरोसा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह मुझे कम लाभप्रद स्थिति में डाल देगा। क्या आप उसे चाहते हैं? जरूर। आपके पास दो विकल्प हैं। सबसे पहले, स्टार संगठन को पर्याप्त ईमानदारी दिखानी होगी। दूसरा, आप किसी चीज के बारे में जानना चाहते हैं। मैं तुम्हारी वह इच्छा पूरी करूंगा। जब तक तुम मेरे युद्ध पालतू जानवर के सामने तीन सेकंड रह सकते हो, तुम उसे दूर ले जा सकते हो। जी गंगे को इसकी उम्मीद नहीं थी। आदरणीय ब्लेड और अन्य बुजुर्ग भी स्तब्ध होकर शांत हो गए। पहला विकल्प समझ में आता था, लेकिन दूसरा, उन्होंने कहा कि अगर यह आदमी जो शीर्षक रैंक के शिखर पर था तीन सेकंड तक टिक सकता है, तो वह यान बिंग्यू को दूर ले जा सकता है। ऐसा लग रहा था जैसे वरुण को भरोसा था कि जी गंगे ऐसा करने में असमर्थ होगी। यह कैसे संभव हुआ? इस बीच बेस सिटी के बाहर एक काला बादल तेजी से घूम रहा था। युद्ध के पालतू योद्धा जो प्रहरी दुर्ग पर पहरे पर खड़े थे, उन्होंने बादल में देखने के लिए अपनी दूरबीनों का उपयोग किया। आश्चर्य की बात यह है कि यह पक्षियों का झुंड था। सभी पक्षी उन्नत जानवर थे, आठवें दर्जे के थंडर स्पैरो। उनकी संख्या एक हजार से अधिक होनी चाहिए, जिसे एक पशु विद्रोह के रूप में गिना जा सकता है। थंडर स्पैरो के झुंड के सामने तीन बड़े पक्षी उड़ रहे थे, जिनकी आकृतियां ऊंची थीं। तीनों नौवीं रैंक पर थे, लेकिन अलग अलग परिवारों से थे। उनमें से सबसे डरावना डार्क फेदर फीनिक्स था। नौवीं रैंक के शिखर पर रक्तरेखा वाला एक जानवर। डार्क फेदर फीनिक्स के पंखों का फैलाव सौ मीटर से अधिक था। यह डार्क फेदर फीनिक्स अपनी चरम अवस्था में पहुंच गया था। आधार नगर की रक्षा करने वाले सैनिक भयभीत हो गए। यह भयावह था। नौवीं रैंक के शिखर पर एक जानवर एक बेस शहर को गंभीर रूप से नष्ट कर सकता है और क्लास ए अलार्म पूरे शहर में बस जाएगा। इसके अलावा जब जानवरों के विद्रोह की बात आती थी तो पक्षी सबसे मुश्किल थे। ध्वनि तरंग हथियार जैसे कई हवाई गर्म हथियार थे। ऐसा कहा जा रहा है कि एक बेस सिटी के लिए हवाई हमलों से बचाव करना अभी भी कठिन था। जल्द ही किसी ने देखा कि पक्षियों के ऊपर छोटी छोटी आकृतियां खड़ी थीं। वे छोटे बिंदु गंभीर और भव्य थे, विशेषकर वे तीन लोग जो तीन नौवीं श्रेणी के जानवरों की पीठ पर खड़े थे। ऐसा लग रहा था मानो वे तीनों अपने ऊपर गिर रहे आसमान को झेलने में सक्षम थे। पृथ्वी की ओर देखते हुए यह वही होना चाहिए जो वे लोग महसूस कर रहे थे। सैनिक किसी भी क्षण अलार्म बजाने के लिए तैयार थे। उन्होंने तुरंत अपने नेताओं को सूचना दी थी। लोगों के जानवरों पर खड़े होने के साथ एक जानवर के विद्रोह को खारिज कर दिया गया। अब तक कोई भी ताकत बेस सिटी पर अचानक हमला नहीं करेगी। यह संघीय कानून के विरुद्ध होगा और ऐसे हमलों से सभी आधार शहर और संपूर्ण मानव समाज घृणा करेंगे। जल्द ही कई लोग पीछे के क्षेत्र से उड़ गए। कोई अपनी ताकत का प्रदर्शन करने के लिए सौ मीटर से अधिक लंबे पंखों वाले पक्षी पर सवार था। सैनिकों ने अपना सिर पीछे फेंक दिया और चर्चा की जैसे शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा बात कर रहे थे। ऐसी टुकड़ी का बल असाधारण था। कुछ जानकार सैनिकों ने कुछ सिद्धांत तैयार किए थे। यह लोंगजियांग बेस सिटी है और आप कर रहे हैं। लोंगजियांग बेस सिटी की रखवाली करने वाले शीर्षक वाले युद्ध पालतू जानवर डार्क फेदर फीनिक्स के सामने खड़े थे। विशाल पक्षी पर सवार शीर्षक वाला पालतू योद्धा बता सकता था कि उसका पक्षी धीमा हो रहा था क्योंकि वह डार्क फेदर फीनिक्स के पास आ रहा था, जो उसके डर को झुठला रहा था। शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा ने एक लंबा चेहरा खींचा। डार्क फेदर फीनिक्स की एम्बर आंखें इंसान के आकार की आधी थीं। उनमें एक अशुभ चमक थी जो शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धाओं को करीब आते हुए देख रही थी। ऐसा लगता था जैसे वे लोग फीनिक्स के लिए महज कीड़े थे। फीनिक्स उन्हें एक ही बार में खा सकता था। शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा उस तनाव को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकते थे। हम टैन परिवार से हैं और हम अपने भावी परिवार के मुखिया के लिए आए हैं। रुको। डार्क फेदर फीनिक्स पर एक बूढ़ा आदमी अपनी पीठ झुकाकर खड़ा था। हालांकि वह एक राजा की तरह दुनिया पर नजर रखता था। उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं थे और उसकी आवाज उदासीन थी। उसके पीछे एक हजार थंडर स्पैरो पर भारी भरकम हथियारबंद योद्धा खड़े थे, जो एक क्रूर एहसास पैदा कर रहे थे। उनकी प्रचंड ऊर्जा ने युद्ध के प्रमुख योद्धाओं का लगभग दम घोंट दिया। कमजोर और कमजोर। शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धाओं को अचानक छोटा और महत्वहीन महसूस हुआ। कुबड़े बूढ़े आदमी की आभा काले बादल के टुकड़े की तरह उनके सिर के ऊपर मंडरा रही थी। तांग परिवार, वे यहां क्यों आएंगे? शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा चिंतित थे। उन्हें लगा था कि वो लोग स्टार ऑर्गेनाइजेशन से हैं। एलिट लीग में हाल की घटनाओं ने काफी चर्चा छेड़ दी थी। वे सभी जानते थे कि आधार शहर में किसी ने प्रसिद्ध स्टार संगठन को नाराज कर दिया है। लेकिन स्टार ऑर्गेनाइजेशन के बजाय टैन फैमिली ही आई थी। टैन परिवार ने इतने सारे लोगों को भेजा था जो उनकी शक्ति और प्रभाव का एक प्रभावशाली प्रदर्शन था। वे अपने भावी परिवार के मुखिया को खोजने आए थे। वह लोंगजियांग बेस सिटी में क्यों होगी? शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धाओं में से एक ने बोलने का साहस जुटाया, आह, टैन परिवार, मैंने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है। क्या कोई गलतफहमी है?
यदि आप अपने भावी परिवार के मुखिया की तलाश कर रहे हैं तो हम किसी भी तरह से आपकी मदद करना चाहेंगे। नौवीं श्रेणी के स्टॉर्म ईगल पर खड़ी एक दंतहीन वृद्ध महिला अचानक चिल्लाई, चले जाओ। उसकी चीख ने हवा को तरंगित कर दिया और सदमे की लहरें युद्ध के पालतू योद्धाओं की ओर बढ़ रही थीं। शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा सहज प्रवृत्ति से पीछे हट गए। एक पल में उन्हें दर्जनों मीटर पीछे धकेल दिया गया। डार्क फेदर फीनिक्स ने अपनी पीठ पर खड़े बूढ़े व्यक्ति से आदेश लिया। फीनिक्स रोया, अपने पंख फड़फड़ाए और आगे बढ़ गया। शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा पीले पड़ गए। वे अपने रास्ते में खड़े होने से डरते हुए एक तरफ हट गए। जब वे रास्ता बना रहे थे तो नौवीं श्रेणी के तीन जानवर उनके सिर के ऊपर से उड़ गए। उनके पीछे हजारों थंडर स्पैरो थे जो भारी हथियारों से लैस योद्धाओं को ले जा रहे थे। पक्षियों के पंख फड़फड़ाने और चहचहाने पर शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा बीमार लग रहे थे। टैंग परिवार अपेक्षा से अधिक बॉस था। जल्दी करो, सबको इकट्ठा करो। हमें पता लगाना होगा कि उनके इरादे क्या हैं। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा चिल्लाया। कोई तुरंत संदेश भेजने गया। बाकी लोगों ने खुद को शांत किया और तांग परिवार के पीछे चले गए। वे उनका बहुत करीब से पीछा नहीं करेंगे, लेकिन उन्हें यह सुनिश्चित करना होगा कि वे उन्हें हमेशा देखते रहें। फिर भी तांग परिवार की सेना ताकत और उत्साह में महान थी। एक हजार थंडर स्पैरो के साथ उनका ट्रैक खोना कठिन होगा। पिक्सी पेट स्टोर के अंदर बुजुर्ग साथ ही उनके बगल में बैठे वेनेरेबल द ब्लेड और तांग रुयान जो उनके पीछे खड़े थे आश्चर्य से अवाक रह गए। वेनेरेबल द ब्लेड वरुण को अच्छी तरह से जानता था, लेकिन वरुण अपने युद्ध पालतू जानवर के बारे में बात कर रहे थे। वेनेरेबल द ब्लेड को पता था कि अगर स्टोर में सुनहरे बालों वाली रहस्यमयी लड़की जी गंगे से युद्ध करती है तो वह एक सेकंड के भीतर हार जाएगी, तीन सेकंड की तो बात ही छोड़िए। हालांकि वरुण अपने बैटल पेट के बारे में बात कर रहे थे। युद्ध के पालतू जानवर हमेशा अपने मालिकों से प्रभावित रहेंगे। आखिरकार एक युद्ध पालतू जानवर के अपने मालिक के संबंध में ताकत में बहुत अधिक अंतर होने की संभावना नहीं थी। अन्यथा लड़ाई का पालतू जानवर आसानी से मालिक की आत्मा को चोट पहुंचा सकता है। इसलिए जबकि वरुण के युद्ध के पालतू जानवर उससे अधिक मजबूत हो सकते हैं, वह एक निश्चित सीमा तक होगा। शीर्षक रैंक के शिखर पर किसी को हराना। पालतू जानवर के पास पौराणिक रैंक शक्तियां होनी चाहिए। अगर ऐसा होगा तो इसका मतलब यह होगा कि वरुण के पास महान रैंक क्षमताएं हैं। वेनरेबल ब्लेड ने आश्चर्य से वरुण को देखा। पूर्व अवाक था। उन्हें यह समझ थी कि वरुण को एक महान युद्ध योद्धा द्वारा समर्थन दिया जा रहा था, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि वरुण एक महान युद्ध योद्धा थे। तांग रुयान आश्चर्यचकित रह गया और उसका मुंह खुला रह गया। वह सोच रही थी कि क्या वरुण अपना दिमाग खो रहा है या स्थानीय योद्धाओं द्वारा उसकी अत्यधिक प्रशंसा करने के बाद वह बहुत अहंकारी हो गया है। उसे शायद यह भी नहीं पता होगा कि वह किसके साथ काम कर रहा है।
तीन सेकंड। जी गंगे को यह कभी नहीं लगा कि यह दूसरा विकल्प था जिसे वरुण प्रस्तावित करेंगे। उसने वेनेरेबल द ब्लेड पर एक नज़र डाली। यदि वह और वेनेरेबल द ब्लेड युद्ध करते तो उन्हें यह निर्धारित करने में घंटों लग जाते कि उनमें से कौन विजेता होगा। आखिरकार वे दोनों शीर्षक रैंक के शिखर पर थे और उनकी ताकत में अंतर न्यूनतम था। एक दूसरे की चालों के बारे में अधिक जानने के लिए उन्हें कई दौर की लड़ाई लड़नी होगी। बहुत से लोग एक छोटे से मिश्रण बनाते हैं। एक दूसरे की क्षमताओं को पूरी तरह से समझने के बाद ही एक पक्ष अंतः जीत सकता था। युद्ध के पालतू जानवर को तीन सेकंड के भीतर जी गंगे को हराने के लिए बड़े अंतर से उसे हराना होगा। क्या आपको यकीन है? जी गंगे की आँखों में ठंडक की चमक उभर आई। जिन लोगों ने स्टार ऑर्गेनाइजेशन को भड़काने की हिम्मत की, उन्हें या तो असाधारण रूप से शक्तिशाली होना होगा या फिर बेहद अहंकारी होना होगा। स्पष्ट है कि वह युवक दूसरी श्रेणी का था। यह गुंडा कितना दुस्साहसी। जी गंगे के पीछे खड़े दो शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा गुस्से से कांप रहे थे। वे केवल अपनी मुट्ठियाँ भींच सकते थे। यदि यह कोई गंभीर मामला नहीं होता तो उन्होंने जी गंगे की खातिर कदम उठाया होता, ताकि उस युवक को दिखाया जा सके कि युद्ध के पसंदीदा योद्धाओं का अपमान नहीं किया जाना चाहिए। आप दूसरा विकल्प चुनने के बारे में सोच रहे हैं, है ना? वरुण मुस्कुराया, लेकिन उसकी आँखों में ठंडक बढ़ गई। जी गंगे ने अपनी आँखें मूंद लीं। मैं इसे आजमाना चाहता हूँ। वहाँ मौजूद बाकी लोग वरुण को ऐसे देख रहे थे मानो वह कोई पागल हो। यह कितना पागलपन था। वरुण ने कुछ नहीं कहा। एक भंवर दिखाई दिया और छोटा कंकाल बाहर निकल गया। कंकाल देखकर बुजुर्ग डर गए। एलिट लीग में यह वह अजीब कंकाल था जिसने लगातार तीन शीर्षक वाले पालतू योद्धाओं को मार डाला था। बिल्कुल, जी गंगे ने खुद से कहा। उन्होंने वीडियो देखा था और उस युवक की सबसे डरावनी चीज उसका कंकाल था। स्टार ऑर्गेनाइजेशन के सदस्यों ने निष्कर्ष निकाला था कि कंकाल में शीर्षक क्षमताएँ थीं। दुकान के अंदर जी गंगे ने गहरी सांस ली। वह अपने युद्ध के पालतू जानवरों को भी बुलाने के लिए तैयार था। उसे यकीन नहीं था कि अगर वह अकेला होता तो वह इसे तीन सेकंड तक कर सकता था या नहीं। वरुण उठ खड़ा हुआ। मेरे पीछे आओ। फिर वह परीक्षण कक्ष में चला गया। वेनरेबल ब्लेड यह देखकर आश्चर्यचकित रह गया कि वरुण जिस युद्ध पालतू जानवर का उपयोग करने जा रहा था वह वही कंकाल था जिसे वह सिखा रहा था। वेनरेबल द ब्लेड अच्छी तरह से जानता था कि कंकाल अन्य सामान्य कंकालों की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली था। फिर भी ऐसा कोई रास्ता नहीं था कि कंकाल तीन सेकंड के भीतर जी गंगे को हरा सके। भ्रमित और उत्सुक वेनरेबल द ब्लेड वरुण के पीछे चला गया। चूँकि वेनरेबल द ब्लेड वरुण का पीछा करने के लिए निकल गया था, अन्य बुजुर्गों ने एक दूसरे को उत्साहजनक दृष्टि से देखा और उनके पीछे जाने का साहस जुटाया। उस कमरे में वरुण के पीछे के गुप्त समर्थक से मिल सकते हैं। जी गंगे चिंतित दिखे। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वरुण उसे स्थापित करने की कोशिश कर रहा था, वरना वरुण उस कमरे में जाने की जिद क्यों करते? उस कमरे और स्टोर फ्रंट में क्या अंतर था?
जब लड़ाई शुरू हुई तो वह आसानी से इमारत को टुकड़ों में तोड़ सकता था, चाहे वह कहीं भी हो। इसके अलावा जी गंगे ने देखा था कि वह अपनी अवधारणात्मक शक्ति से यह देखने में असमर्थ था कि उस कमरे के अंदर क्या था। यदि अन्य शक्तिशाली योद्धा अंदर छिपे हों तो यह बिल्कुल जार में बंद कछुए को पकड़ने जैसा होगा, जबकि वह कछुआ ही होगा। वह बहुत जोखिम भरा था। जी गंगे झिझके। आखिरकार उसने अपना मन बना लिया। तुम उस स्थान पर जाओ जिसके बारे में मैंने तुम्हें बताया है, और तुम दरवाजे के पास रहना। अगर वहां कुछ भी गलत हो तो आकर मुझे बचाने की कोशिश भी मत करना। मैं आपको एक संकेत दूंगा और आपको तुरंत खाली करना होगा और संगठन को एक संदेश भेजना होगा, जी गंगे ने अपने पीछे खड़े दो युद्ध योद्धाओं से कहा। दो शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा पीले पड़ गए। महोदय, नहीं, यह एक आदेश है, जी गंगे ने गंभीरता से कहा। दोनों ने दांत पीसते हुए एक दूसरे की ओर देखा। वे दुकान से बाहर निकल गए। उनमें से एक प्रवेश द्वार के करीब रुक गया और दूसरा उड़ गया, कहीं अन्य शक्तिशाली योद्धा बाहर आकर दरवाजे के पास रहने वाले पर घात लगाकर हमला न कर दें। जैसे ही वे अपनी जगह पर बैठे, जी गंगे ने एक गहरी सांस ली और उस कमरे में चले गए। तुम्हारे दो मंत्री कहाँ हैं? वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाई जब उसने देखा कि दोनों जी गंगे के साथ प्रवेश नहीं कर रहे थे। जल्द ही वरुण को कुछ एहसास हुआ। उसने व्यंग्यात्मक मुस्कान बिखेरी। जी गंगे ने सूंघा। उन्होंने वरुण के सवाल का जवाब नहीं दिया। क्या यह कमरा है? अगर बाद में मैं गलती से आपका स्टोर तोड़ दूं तो मुझे दोष मत देना। वरुण को इस बात से कोई आपत्ति नहीं थी कि जी गंगे ने उनके सवाल का जवाब नहीं दिया। उसे यह पता लगाने के लिए ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ी कि वे दोनों कहाँ थे। अन्य बुजुर्गों और आदरणीय ब्लेड ने भी इसका पता लगा लिया था, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं कहा। उन्होंने बस कमरे के चारों ओर देखा और कुछ भी सामान्य नहीं पाया। कमरा इतना बड़ा नहीं था कि किसी शीर्षक वाले पालतू योद्धा को लड़ने की अनुमति मिल सके। तुम्हारे पास अभी मेरी दुकान को तोड़ने की ताकत नहीं है। वरुण ऐसे मुस्कुराया मानो जी गंगे पर हंस रहा हो। मैं तुम्हें धमकाना नहीं चाहता। तो आप किस प्रकार का स्थान चाहते हैं? जी गंगे ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। कई साल हो गए जब किसी ने उनसे ये शब्द कहे थे। इसके अलावा उसे समझ नहीं आया। वरुण ने ये शब्द क्यों कहे? क्या वह पहले से ही कार्यक्रम स्थल कमरे में ही नहीं था? कुछ भी, जी गंगे ने ठंडे स्वर में कहा। उन्हें राहत मिली कि उनके रैंक का कोई अन्य पसंदीदा युद्ध योद्धा कमरे में नहीं था। वह बस इसे खत्म करना चाहता था, इसलिए वह अब समय बर्बाद करने के मूड में नहीं था। वास्तव में? फिर मैं वह स्थान चुनूंगा जो मुझे पसंद है। वरुण ने तांग रुयान से कहा, मरे हुए परिवार के लिए उपयुक्त जगह स्थापित करें। तांग रुयान कमरे से परिचित हो गया था। उसे दुख हुआ कि जी गंगे ने कोई विकल्प नहीं चुना। अपने लिए उपयुक्त जगह चुनने से उसके जीतने की संभावना बढ़ जाएगी। लेकिन उसे वरुण की आज्ञा का पालन करना पड़ा। वह स्विच चालू करने गई। जल्द ही कमरा बदलना शुरू हो गया। धीरे धीरे आकाश और जमीन अनंत तक फैलने लगे, जिससे एक असीमित भूमि बन गई। तभी काले बादल छा गए। जमीन पर गहरी भूरी मिट्टी पके खून के अवशेष जैसी लग रही थी। हड्डियां और अवशेष जमीन पर बिखरे हुए थे।
जल्द ही कमरा एक प्राचीन अखाड़े में बदल गया। हड्डियां जमीन पर ढक गईं। ऐसा लग रहा था कि कुछ गहरी धुंध और फुसफुसाहटें थीं जो बमुश्किल सुनाई दे रही थीं। यह बिल्कुल नई दुनिया थी। बुजुर्गों और जी गंगे को इस बदलाव पर विश्वास नहीं हो रहा था। क्या यह कोई विशेष प्रभाव था? यह बहुत यथार्थवादी है। इसका कोई विशेष प्रभाव उत्पन्न नहीं हो सका। इसके अलावा वे वास्तव में क्षितिज को ऐसे देख सकते थे जैसे कि यह एक स्वतंत्र दुनिया हो। उन्हें अंतरिक्ष का अंत भी नहीं मिल सका। जी गंगे ने असमंजस में युवक की ओर देखा। आखिरकार उसे समझ आ गया कि वरुण ने क्यों पूछा कि उसे किस तरह का स्थान पसंद है। वह किसी एक को चुन सकता था। यह स्थान जहां बहुत अधिक मृत्यु हुई थी, स्पष्ट रूप से उस कंकाल के लिए उपयुक्त से कहीं अधिक था। जी गंगे ने तुरंत अपने आश्चर्य से खुद को शांत किया। उसकी आंखों में शीतलता की चमक उभर आई। यह वातावरण उसके लिए सबसे उपयुक्त नहीं था, लेकिन उसकी रैंक को देखते हुए वातावरण उसके लिए ज्यादा मायने नहीं रखता था। लेकिन कमरे की विचित्रता ने उसके मन को थोड़ा परेशान कर दिया। उसने ऐसा कुछ कभी नहीं देखा था। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या यह कोई उन्नत तकनीक है। ऐसा नहीं लग रहा था कि नीले ग्रह पर कोई चीज विकसित हुई है। दूसरी ओर यदि यह तकनीक से असंबंधित होता तो विकल्प और भी भयावह होता। चलो अब, वरुण ने ठंडे स्वर में कहा। जी गंगे को होश आ गया। उसने वरुण पर एक सार्थक दृष्टि डाली और फिर कमरे के किनारे की जगह से शुरू करके उस क्षेत्र में उड़ गया जहां हड्डियां और अवशेष प्रचुर मात्रा में थे। उसे लगा कि वह किसी दूसरी दुनिया में है। अखाड़ा इतना बड़ा था कि उसमें नौवीं रैंक के कई लड़ाकू पालतू जानवरों को रखा जा सकता था। यह याद करते हुए कि दो लोग अभी भी बाहर इंतजार कर रहे थे, जी गंगे ने तुरंत कार्रवाई का सहारा लिया। उसने सूक्ष्म शक्तियां जुटाईं और उसके पीछे छह भंवर दिखाई दिए। छह जुल्फे अलग अलग आकार की थीं, लेकिन वे समान रूप से भयावह थीं। गर्जन। वह एक अजगर की आवाज थी। राक्षस परिवार के किसी पालतू जानवर द्वारा गड़गड़ाहट की आवाज उत्पन्न की गई थी। यह चारों ओर एक प्रकार के बलगम के फैलने का शोर था। अत्यधिक गर्मी थी जिससे कमरे का तापमान बढ़ गया था। भंवर बढ़ते गए और युद्ध के पालतू जानवर एक एक करके बाहर निकलते गए। वहां एक ड्रैगन था जो दानव परिवार का एक युद्ध पालतू जानवर था, तत्व परिवार का एक पालतू जानवर था और एक मानव जैसा पालतू जानवर था जो आठ मीटर लंबा था। उसकी कवच जैसी त्वचा थी और एक हथौड़ा था जो जी गंगे के हाथ से मिलता जुलता था। लेकिन पालतू जानवर द्वारा उठाया गया हथौड़ा असाधारण रूप से बड़ा था, जिसकी लंबाई एक दर्जन मीटर से अधिक थी। हथौड़ा निश्चित रूप से किसी को भी गू के ढेर में कुचलने में सक्षम था। कुल मिलाकर छह युद्ध पालतू जानवर जी गंगे के पीछे से निकले और ऊंचे पहाड़ों की तरह उसके चारों ओर खड़े हो गए। बुजुर्ग साथ ही तांगरुयान युद्ध के पालतू जानवरों से चौंक गए। उनमें से छह नौवीं रैंक के शिखर पर थे। युद्ध के पालतू जानवरों में ऐसी भावना भरी हुई थी जो पहाड़ों और नदियों पर विजय पाने में सक्षम थी। छह पालतू जानवरों में से कोई भी बहुत खतरनाक था। यह बताने की जरूरत नहीं कि छहों को कब बुलाया गया था। जी गंगे स्वयं नौवें रैंक के शिखर पर थे।
यह शस्त्रों के राजा जी गंगे की ताकत थी। प्रमुख परिवारों के बुजुर्ग अवाक आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखने लगे। जी गंगे अकेले ही उन सभी को हरा सकती थी। वे सभी युद्ध के पालतू योद्धा कहलाते थे, लेकिन बुजुर्गों और जी गंगे के बीच अंतर बहुत बड़ा था। किन शुहाई की आंखें चमक उठीं। वह रोमांच से भर गया और वह उस ताकत के लिए तरस गया। वह शीर्षक पद के ऊपरी स्थान पर थे और उनकी उपाधि सर्वविदित थी। हालांकि शीर्षक रैंक के शिखर पर मौजूद व्यक्ति की तुलना में वह अभी भी एक बच्चा था। आगे बढ़ने का मतलब होगा कि उसे जी गंगे जैसा बनना होगा। फिर भी किन शुहाई को अच्छी तरह पता था कि उसके सामने एक लंबी यात्रा थी। किन शुहाई के पास भी कई युद्ध पालतू जानवर थे, लेकिन उनके केवल दो युद्ध पालतू जानवर नौवीं रैंक के शिखर पर थे। बस इतना ही था। नौवीं रैंक के शिखर पर छह युद्ध पालतू जानवरों की तुलना में उन दोनों का कोई मतलब नहीं था। जब हर कोई नौवीं रैंक के शिखर पर छह युद्ध पालतू जानवरों के बारे में चिल्ला रहा था, वेनेरेबल ब्लेड ने विशाल हथौड़ा ले जाने वाले ह्यूमनॉइड युद्ध पालतू जानवर पर गंभीर नजर डाली। हालांकि सभी पालतू जानवर नौवीं रैंक के शिखर पर थे, फिर भी उनकी ताकत अलग अलग थी। उस ह्यूमनॉइड बैटल पालतू जानवर का नाम थंडर हैमर था और वह हथियारों के राजा जी गंगे का सबसे शक्तिशाली बैटल पालतू जानवर था। वरुण ने छह युद्धों को बड़े ध्यान से देखा। खैर, जी गंगे के पास वास्तव में लड़ाई के पालतू जानवरों की एक बड़ी संख्या थी और उसे एक साधन संपन्न व्यक्ति बनना था, यह देखते हुए कि उसके सभी पालतू जानवर नौवीं रैंक के शिखर पर थे। वरुण ने ड्रैगन को देखा जो उसे सबसे दिलचस्प लगा। वह एक दुर्लभ उत्परिवर्तित प्रकार था। ऐसा लग रहा था कि ड्रैगन सिल्वर विंग ड्रैगन से विकसित हुआ है। इस ड्रैगन ने अभी भी सिल्वर विंग ड्रैगन की शक्ल बरकरार रखी है, केवल इतना है कि इस ड्रैगन के पंख भूरे हो गए हैं। ड्रैगन ने एक विशाल कवच पहना हुआ था जो एक प्रकार की धातु से बना था जिसे वरुण पहचान नहीं सका। वरुण के लिए यह पहली बार था जब उन्होंने किसी पालतू जानवर को कवच पहना हुआ देखा। अधिक सटीक रूप से कहें तो एक पालतू जानवर जो मानव सदृश युद्ध पालतू जानवर नहीं था। आखिरकार ह्यूमनॉइड युद्ध पालतू जानवर जो ज्यादातर मामलों में मनुष्यों के उन्नत संस्करण की तरह थे, लड़ाई में हथियारों का उपयोग करेंगे। उन्हें कोई भी पालतू जानवर महान रैंक पर नहीं है। वरुण को ये अजीब लगा। क्या जी गंगे पूरे उपमहाद्वीप जिले में जाना जाने वाला एक पसंदीदा युद्ध योद्धा नहीं था? मैं तैयार हूं। जी गंगे जमीन पर खड़े थे। चमकती सूक्ष्म शक्तियों ने उसे घेर लिया। वह धीरे धीरे एक सूक्ष्म शक्ति ढाल का निर्माण कर रहा था और उसने वरुण को उदासीनता से देखा। वरुण ने सिर हिलाया। उसने छोटे कंकाल को देखा, उसके सिर को थपथपाया और छोटे कंकाल को बताया कि उसे क्या करने की जरूरत है। छोटे कंकाल ने अपना सिर उठाया। थोड़ा चकित होते हुए छोटे कंकाल ने सिर हिलाया और फिर मैदान की ओर उड़ गया। छोटा कंकाल हवा में खड़ा हो गया और धीरे से अपना ब्लेड निकाला। प्रतिशोध। आदरणीय ब्लेड आश्चर्य से घूर रहा था। लिटिल स्केलेटन अपने ब्लेड कौशल के साथ तेजी से प्रगति कर रहा था, लेकिन वह अभी तक मास्टर नहीं था। वेनरेबल द ब्लेड का मानना था कि यहां तक कि वह तीन सेकंड के भीतर जी गंगे को हराने के लिए अपने कृपाण का उपयोग करने में सक्षम नहीं होगा। इस तथ्य का उल्लेख नहीं करने के लिए कि लिटिल स्केलेटन के ब्लेड कौशल बहुत कमजोर थे।
जी गंगे ने छोटे कंकाल को घूर कर देखा। उसे सत्तर प्रतिशत यकीन था कि वह कंकाल को हरा सकता है और सौ प्रतिशत से ज़्यादा यकीन था कि वह तीन सेकंड तक टिक सकता है। उन्होंने अपना आदेश दे दिया। गर्जन। परिवर्तित सिल्वर विंग ड्रैगन चिल्लाया। कई धातु की दीवारें ज़मीन से उठीं और धातु के किले ने जी गंगे को अंदर से ढक दिया। उसी समय दानव परिवार के युद्ध पालतू जानवरों और तत्व परिवारों ने भी अपने रक्षात्मक कौशल को उजागर करना शुरू कर दिया। सभी कौशल रक्षा के लिए थे। जी गंगे के पालतू जानवर रक्षा की उन सभी परतों को स्थापित कर रहे थे, जैसे कि कौशल में कोई ऊर्जा खर्च नहीं होगी। सुरक्षा त्रुटिहीन थी। वह सहमत था कि वह तीन सेकंड तक टिकेगा, इसलिए नहीं कि उसे जीतना है। वह बहुत आसान था। परिवार के बुज़ुर्गों और वेनेरेबल द ब्लेड ने कभी उम्मीद नहीं की थी कि जी गंगे ने अपराध करना छोड़ दिया है और बचाव के लिए जा रहा है। लेकिन उन्होंने जो किया वह वास्तव में वरुण के नियमों के अनुरूप था। हर किसी की नज़र वरुण की ओर गई और वह उस युवक के चेहरे पर शर्मिंदगी और घबराहट के कुछ निशान ढूँढने की कोशिश करने लगे। लेकिन नहीं, वह युवक हमेशा की तरह शांत था। कोई नहीं बता सका कि वह क्या सोच रहा था। दोनों बुज़ुर्ग अंदर ही अंदर चिढ़ रहे थे क्योंकि उनका मानना था कि वरुण सिर्फ़ दिखावा कर रहा है और वे पहले ही बता सकते हैं कि परिणाम क्या होंगे। इस समय नौवीं रैंक के शिखर पर जी गंगे के साथ साथ उसके छह युद्ध पालतू जानवर अत्यधिक सतर्क थे। वह तब भी जीवित रह सकता था जब लोंगजियांग बेस सिटी के सभी बम उसके ऊपर फट गए। यहाँ तक कि एक महान युद्ध पालतू योद्धा भी तीन सेकंड के भीतर जी गंगे को नहीं हरा सका। जी गंगे शीर्षक रैंक के शिखर पर था और पूरे उपमहाद्वीप ज़िले में प्रसिद्ध था। वह कोई भी नहीं था। वरुण अपने किए से खुद को ही नुकसान पहुंचाएँगे। वह बहुत अहंकारी था। क्या आप तैयार हैं? वरुण ने जी गंगे से बेरुखी से पूछा। जी गंगे ने व्यंग्य किया। आप अब किसी भी समय शुरू कर सकते हैं। वरुण ने उसे उदासीन दृष्टि से देखा लेकिन और कुछ नहीं कहा। उसने अपना फ़ोन निकाला, स्टॉप वॉच खींची और लिटिल स्केलेटन को हत्या के इरादे से भरा एक आदेश भेजा। उसे हराने में कोई कसर नहीं छोड़ी। छोटा कंकाल चुपचाप हवा में खड़ा था। अचानक लिटिल स्केलेटन की अंधेरी आँखों के सॉकेट से लाल रंग की रोशनी की दो किरणें फूट पड़ी। काली ऊर्जा धीरे धीरे धुंध की तरह बाहर निकली, छोटे कंकाल की हड्डियों से मुड़े हुए तंबू की तरह चिपक गई। अंधेरे ऊर्जा मज़बूत हो गई और तेज़ी से विस्तारित हुई, जिसने लिटिल कंकाल को पूरी तरह से घेर लिया। हवा में मौत की भारी गंध भर गई, साथ में खून की गंध भी। यहाँ तक कि बाहर खड़े लोगों को भी खून की गंध महसूस हो रही थी, जो इतनी तीखी थी कि बर्दाश्त करना मुश्किल था। हर कोई हैरान दिख रहा था। एक आंधी चलने लगी। हड्डियों की उस भूमि पर कहीं से एक काला तूफ़ान अस्तित्व में आया। तूफ़ान लिटिल स्केलेटन के चारों ओर घूम गया। इसके पीछे एक छाया उभर रही थी और अधिक मूर्त होती जा रही थी, जब तक कि उस छाया ने एक ऐसी आकृति नहीं बना ली जो पहाड़ जितनी ऊँची थी। ऐसा प्रतीत होता है कि यह आकृति किसी सिंहासन पर बैठी है, जो किसी अन्य स्थान और समय क्षेत्र में स्थित है, और यह आकृति नीचे की ओर दुनिया को देख रही है।
शानदार कंकाल राजा। यहाँ तक कि समय और स्थान की बाधा भी स्केलेटन किंग की आत्मा को फैलने से नहीं रोक सकी। छोटा कंकाल जो शानदार कंकाल राजा के सामने था, गति पकड़ रहा था। यह ऐसा था मानो छोटे कंकाल ने किसी देवता, दानव की खाल पहन रखी हो। हड्डी के ब्लेड ने एक गहरी चमक उत्सर्जित की जो प्रकाश को निगल सकती थी और ब्लेड एक दर्जन मीटर से अधिक लंबा हो गया था। हत्या का इरादा। जलती हुई लपटें। लिटिल स्केलेटन की लाल आँखों के सॉकेट में सुनहरे रंग का निशान लग रहा था। छोटे कंकाल ने अपना सिर उठाया और उस मज़बूत आदमी को देखा जो छह विशाल युद्ध पालतू जानवरों के पीछे छिपा हुआ था। फिर जी गंगे और लिटिल स्केलेटन ने आँख से संपर्क किया। उस हिंसक हत्या के इरादे ने उसके दिमाग पर हमला किया। उसे लगा कि वह अनगिनत राक्षसों को चिल्लाते हुए सुन रहा है, असंख्य भूतों को चिल्लाते हुए देख रहा है और वह कंकालों को खड़े होने के लिए संघर्ष करते हुए देख सकता है। वह नज़ारा था नर्क का। क्या यह कंकाल नर्क का पालतू जानवर था? जी गंगे भयभीत थी। उस पल उसे लगा कि वह अलग थलग पड़ गया है। उसका खून जम रहा था। शुरू करना। यह वरुण चिल्ला रहा था। उसी समय उसने स्टॉप वॉच पर स्टार्ट दबाया। यह यहाँ था। तीन सेकंड। जी गंगे ने खुद को तैयार किया। दृढ़ इच्छा शक्ति से वह अपने मन के सभी गंदे विचारों से मुक्त हो गया। उसने तुरंत अपने पालतू जानवरों को आदेश दिया। एक क्षण पहले उसने सोचा था कि बचाव करना उसके लिए आसान होगा, लेकिन ठीक इसके बाद वह जानने से पहले ही अनजाने में घबरा गया था। छोटे कंकाल ने एक कदम आगे बढ़ाया और अचानक दहाड़ गूंज उठी। गर्जन। छोटे कंकाल के पीछे कंकाल राजा भी गुर्रा रहा था और वह शोर आकाश और पृथ्वी को हिला रहा था। जी गंगे के चारों ओर खड़े छह युद्ध पालतू जानवरों और स्वयं जी गंगे को इस दहाड़ के बाद ज़मीन पर उतरने की इच्छा महसूस हुई जिसने उनके दिल और दिमाग को परेशान कर दिया था। दहाड़ में निहित ऊर्जा की कल्पना करना कठिन था। इससे मानो आसमान टूट पड़ा हो। हुश हुश हुश। एक लगभग पारदर्शी सील अस्तित्व में आई। यह एक महान रैंक सुरक्षा थी जो किसी भी चीज़ को टेलीपोर्टिंग कौशल का उपयोग करने से रोक सकती थी। लिटिल स्केलेटन से बचाव के लिए जी गंगे द्वारा पहले ही सील लगा दी गई थी। लिटिल स्केलेटन की अचानक टेलीपोर्टिंग जैसे कौशल आमतौर पर शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धाओं के लिए घातक थे, लेकिन यह सील उन कौशलों को अप्रभावी बना देगी। हालाँकि छोटा कंकाल नहीं हिला। छोटा कंकाल दूर नहीं चमका। अनगिनत मुहरों और ढालों का सामना करते हुए छोटे कंकाल ने धीरे धीरे अपना ब्लेड उठाया। छोटे कंकाल ने 10 मीटर से अधिक लंबे काले ब्लेड को ऊँचा उठाया। ऐसा लग रहा था कि शानदार कंकाल राजा ने अपने हाथों में एक ब्लेड भी पकड़ रखा था। स्लैश। छोटे कंकाल ने विशाल ब्लेड का उपयोग किया। इसने ब्लेड तब लहराया जब यह अपने प्रतिद्वंद्वी से आधा मैदान दूर था। उस ब्लेड का रंग गहरा था, लेकिन जैसे ही छोटे कंकाल ने उसे लहराया, ऐसा लगा कि ब्लेड दुनिया को रोशन करने में सक्षम है। अद्भुत, असाधारण। कोई भी शब्द उस स्लैश का वर्णन नहीं कर सकता। ब्लेड ने सारी रोशनी और सारे तत्व छीन लिए। लोग अपनी आँखों से केवल तलवार से निकलने वाली गहरी चमक ही देख सकते थे। आदरणीय ब्लेड ने अपना मुँह फिराकर देखा। वह क्या था? मैदान के दूसरी ओर जी गंगे स्पष्ट रूप से भयभीत थी। उसे लगा कि ब्लेड उसकी आत्मा को काट सकता है।
टकराना। अचानक कुछ टूट गया। उन पारदर्शी सीलों, ढालों और सुरक्षात्मक परतों को उस ब्लेड से टुकड़ों में काट दिया गया। इसे कोई नहीं रोक सकता। बुलडोजर की तरह ब्लेड हर चीज पर चला गया। अभी एक क्षण ही बीता था कि सारी सुरक्षा परतें नष्ट हो गईं। वे सभी रक्षात्मक परतें जो नौवें दर्जे के कौशल द्वारा स्थापित की गई थीं, वे सभी फोम के टुकड़ों की तरह बिखर गईं। टकराना। जी गंगे के सामने खड़ा रूपांतरित सिल्वर विंग्ड ड्रैगन भी रक्षा की एक परत था। हालांकि जैसे ही ब्लेड ने ड्रैगन को छुआ, ड्रैगन को ढकने वाला कवच टूट गया। ब्लेड तेजी से चला और आसानी से ड्रैगन के धात्विक पंख को काट दिया। ड्रैगन का तराजू जिसे अविनाशी होना चाहिए, वह कागज के टुकड़े की तरह नाजुक हो गया। ब्लेड अभी भी आगे बढ़ रहा था। गर्जन। एलिमेंट परिवार का एक पालतू जानवर चिल्लाया और धराशायी हो गया। पालतू जानवर के ऊपर बिजली चमक रही थी। बिजली का बोल्ट ब्लेड से टकराया, लेकिन ब्लेड ने पालतू जानवर को उड़ा दिया। पालतू जानवर की छाती पर एक बड़ा तिरछा कट था, एक ऐसा कट जिसने पालतू जानवर को लगभग आधा कर दिया था। युद्ध के अन्य पालतू जानवरों के पास प्रतिक्रिया करने के लिए पर्याप्त समय नहीं था। सब कुछ बहुत जल्दी हुआ। जी गंगे भयभीत थी। उसने देखा कि कैसे सभी सुरक्षात्मक परतें टुकड़े टुकड़े हो गई थीं और जो विशेष सूक्ष्म ढाल उसने स्वयं बनाई थी वह भी टूट रही थी। वे सभी ऐसे चटक गए मानो कांच के बने हों। केवल अवशिष्ट ऊर्जा ने ही उसे बताया कि वे ढालें कभी अस्तित्व में थीं। उस भयानक क्षण के दौरान ध्वनि भी गायब हो गई थी। दौड़ना, इससे दूर भागो। पफ, खून बह निकला। जी गंगे ने किनारे की ओर रुख किया। उसने सोचा कि ब्लेड अभी भी उससे कुछ दूरी पर है, जबकि वास्तव में ब्लेड पहले ही उस तक पहुंच चुका था। एक हाथ हवा में उछाला गया। दर्द अभी तक उसके मस्तिष्क तक नहीं पहुंचा था। जी गंगे को ठंडक महसूस हुई, जो उसके पैरों के नीचे से लेकर सिर के ऊपर तक आ रही थी। उसके माथे के सामने एक हड्डी का ब्लेड था। ब्लेड की नोक उसके माथे पर निशाना लगा रही थी। छोटा कंकाल आधा मैदान दूर होना चाहिए था। यह वही था जहां यह एक सेकंड पहले था। हालांकि इस समय सभी सुरक्षा परतों को तोड़ने के बाद छोटा कंकाल उसके पास पहुंच गया था। शानदार कंकाल राजा छोटे कंकाल के पीछे खड़ा रहा। कंकाल राजा की शक्ति ने युद्ध के छह पालतू जानवरों को भय से कांपने पर मजबूर कर दिया। रुकना, किसी ने कहा। यह वरुण था। जी गंगे को अपने जीवन में कभी यह एहसास नहीं हुआ कि किसी आदमी की आवाज इतनी खूबसूरत हो सकती है। हत्या का वह उग्र इरादा तुरंत शांत हो गया। लेकिन कंकाल अभी भी उसके सामने खड़ा था और ब्लेड अभी भी उसके माथे पर लगा हुआ था। ब्लेड उसके बहुत करीब था। वह कभी बच नहीं पाएगा। वाह! वरुण ने उड़ान भरी और जी गंगे पर उतरा। वरुण ने जी गंगे को स्टॉप वॉच दिखाई। प्यार में, यदि आप परिणाम से असंतुष्ट हैं तो हम पुनः प्रयास कर सकते हैं।
जी गंगे ने नंबर पढ़ा। एक दशमलव तीन छह सेकंड। दो सेकंड से भी कम। जी गंगे का चेहरा धुंधला हो गया था। वह वरुण की स्टॉप वॉच पर सवाल नहीं उठा रहे थे। आखिर उसे पता था कि क्या हुआ था। कंकाल ने केवल एक बार ही अपना ब्लेड चलाया था। समय अब मायने नहीं रखता। उसे यकीन था कि वह उस स्लैश से बच नहीं सकता था। वह करारी हार थी। यह गिनना कि कितने सेकंड बीते इस बिंदु पर अर्थहीन था। लिटिल स्केलेटन ने केवल एक बार अपनी कृपाण लहराई थी, लेकिन नौवीं रैंक के शिखर पर छह लड़ाकू पालतू जानवरों में से कोई भी हमले का सामना करने में सक्षम नहीं था, तब भी जब उन सभी ने सावधानी बरती थी। छोटे कंकाल में पौराणिक स्तर की शक्ति होनी चाहिए। उस जैसा एक युद्ध पालतू जानवर। इससे क्या होगा? इसका तात्पर्य यह था कि कोई भी शीर्षक वाला पालतू योद्धा, चाहे वे कितने भी शक्तिशाली क्यों न हो, लिटिल स्केलेटन को हरा नहीं सकते थे। एकमात्र ऐसे लोग जो लिटिल स्केलेटन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, वे महान युद्ध पालतू योद्धा होंगे। दूसरे शब्दों में, वह युवक पौराणिक रैंक से नीचे की सभी संस्थाओं में सबसे शक्तिशाली था। तीन सेकंड की तो बात करना ही व्यर्थ था। आखिरकार उसे समझ आ गया कि वह युवक क्यों उसके पास आया और उसे स्टॉप वॉच दिखाया जैसे कि कुछ हुआ ही न हो। जी गंगे जटिल भावनाओं से भरी हुई थी। वह अपने विचारों को शब्दों में व्यक्त नहीं कर सका। बाहर प्रमुख परिवारों के बुजुर्ग वेनेरेबल द ब्लेड और तांग रुयान सभी घटनास्थल पर मौजूद थे। उनका आश्चर्य तब भी जारी रहा जब वरुण जी गंगे को समय दिखाने गए। वह एक भयानक कदम था। जी गंगे शस्त्रों का राजा शीर्षक रैंक के शिखर पर एक योद्धा एक चाल के बाद हार गया। यह महज एक चाल थी और वह हार गया था। कुछ समय के लिए यहाँ तक कि वेनेरेबल द ब्लेड भी, जो बदले हुए भाव में था, ठीक से समझ नहीं पाया कि क्या हुआ था। जी गंगे और वेनेरेबल द ब्लेड ताकत में एक दूसरे से मेल खाते थे। वेनेरेबल द ब्लेड को कभी भी जी गंगे के खिलाफ लड़ने का मौका नहीं मिला था, इसलिए वह शायद ही बता सके कि उनमें से कौन विजयी होगा। हालांकि यह एक तथ्य था कि जी गंगे वर्षों से प्रसिद्धि अर्जित करते हुए शीर्षक रैंक के शिखर पर थे। यह विश्वास करना कठिन था कि उसे सीधे परास्त कर दिया जाएगा। इस तथ्य का तो जिक्र ही नहीं कि वह पूरी तरह से तैयार था। पौराणिक उस कंकाल को महान रैंक का एक युद्ध पालतू होना था। वेनेरेबल द ब्लेड के लिए यह तर्क और कारण से परे लग रहा था। कंकाल अभी कुछ समय पहले ही उससे सीख रहा था। उसके पीछे तांग रुयान खड़ा था जो भी वहीं पर जमा हुआ था। पौराणिक युद्ध पालतू, यदि यह सच था तो उसका टैंग परिवार। इस विचार से उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। वह कांपने के अलावा कुछ नहीं कर सकी। उसने उम्मीद छोड़ दी थी। अब संगीत का सामना करो। क्या आप झुकते हैं? वरुण ने अपना फोन हटा दिया और जी गंगे को घूरने लगा। जी गंगे ने अपना मन साफ कर लिया। उसका मुंह हिल गया। इतने वर्षों में यह पहली बार था जब उसने यह प्रश्न सुना था। उपज। यदि वह अभी भी अपनी युवावस्था में होता, जब उसका फ्यूज छोटा होता, तो उसने लिटिल स्केलेटन को कई बार चुनौती दी होती। उस गर्म स्वभाव ने उसे कई परेशानियों में डाल दिया था। समय के साथ साथ उन्होंने अपने व्यक्तित्व में भी सुधार किया। क्या मैं पहले विकल्प के साथ जा सकता हूँ?
जी गंगे ने एक ज़बरदस्ती मुस्कुराहट पैदा की और वह अब उदासीन नहीं लग रहा था। कंकाल की अद्भुत कुशलता ने उसे स्तब्ध कर दिया था। इसके अलावा वह अच्छी तरह से जानता था कि उसने अभी अभी हिमखंड का शीर्ष देखा है। लेकिन टिप पहले से ही उनकी अपेक्षा से भी अधिक भयावह थी। वह आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सका कि हिमखंड का वह हिस्सा जो पानी के नीचे था, कितना भयानक होगा। वह उस युवक को क्रोधित करने का जोखिम नहीं उठा सकता था। वह उसे क्रोधित नहीं कर सका। वह लड़की संस्था द्वारा प्रशिक्षित एक बच्ची थी। उसकी बलि देनी पड़ी, ऐसा ही होगा। क्योंकि संस्था में और भी कई होनहार बच्चे थे। एक बच्चे के कारण पूरे संगठन को खतरे में डालना मूर्खता होगी। जी गंगे ने खुद को भाग्यशाली महसूस किया कि वरुण ने समय रहते कंकाल को रोक दिया था। अन्यथा, यदि कंकाल ने उसे वहीं मार डाला होता तो इस घटना का स्वरूप बदल जाता। जी गंगे स्टार संगठन के झंडों में से एक था। यदि वह वहाँ मर जाता तो स्टार ऑर्गेनाइजेशन पूरी ताकत लगा देता और वरुण के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करता। तब तक अगर यह पता चला कि एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा इस स्टोर का समर्थन कर रहा था तो स्टार संगठन को भारी नुकसान हो सकता था या तबाही हो सकती थी। उन्होंने जो जानकारी एकत्र की थी, उसके आधार पर उनका मानना था कि इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा स्टोर का समर्थन कर रहा था। जी गंगे को याद आया कि राष्ट्रपति ने उनसे क्या कहा था। यदि उसे एक महान युद्ध पालतू योद्धा की उपस्थिति का सबूत मिला तो उसे स्वीकार करना होगा। एक दिग्गज से हारना शर्मनाक नहीं था। पहला विकल्प, ऐसा लग रहा था कि वरुण को इस बात पर कोई आश्चर्य नहीं हुआ कि जी गंगे ने इसका ज़िक्र किया। मैंने एलीट लीग के दौरान सार्वजनिक रूप से स्टार ऑर्गेनाइजेशन को शर्मसार किया है और आपके पास अभी भी यहाँ अकेले आने का आत्मविश्वास था। अब क्या आपके पास वह उत्तर है जिसे आप इतनी उत्सुकता से जानना चाहते थे? वरुण ने चिढ़ाते हुए कहा। जी गंगे पीला पड़ गया। उसे इस बात का एहसास नहीं था कि वह युवक पहले ही उसे देख चुका है। क्या यह वास्तव में बीस वर्ष का एक युवक था? मैं लापरवाह हो गया हूँ। कृपया मुझे माफ करें, जी गंगे ने बिना देर किए मुस्कुराकर माफी मांगी। उनका सम्मानजनक रवैया ही वरुण के सवाल का जवाब था। यदि वह ब्लेड नहीं होता जो अभी भी उसके माथे पर लगा हुआ था तो जी गंगे ने कदम उठाया होता और वरुण के हाथों को हिला दिया होता। वरुण को खुशी हुई कि जी गंगे कमरे को पढ़ने में सक्षम था, इसलिए उसने लिटिल स्केलेटन को अपना ब्लेड नीचे रखने के लिए कहा। आइए फिर पहले विकल्प पर दोबारा गौर करें। वरुण और छोटा कंकाल घूमे और परीक्षण कक्ष से बाहर चले गए। जैसे ही वरुण आगे बढ़ा, वेनेरेबल द ब्लेड को तनाव महसूस हुआ। एकमात्र अन्य व्यक्ति जिसने उसे यह एहसास दिलाया था वह युवान तियानचेन था। आपका युद्ध पालतू। वेनरेबल द ब्लेड झिझके, लेकिन अंततः वरुण से पूछने का फैसला किया। लेकिन पूर्व स्पष्ट रूप से पहले की तुलना में अधिक सावधान था। क्या यह पौराणिक रैंक पर है?
वरुण सोफे पर बैठ गया था। उसने दो आइसक्रीम निकाली और एक ice cream cone venerable the blade को दिया। नहीं, वरुण ने सिर हिलाया। वरुण ने यह नहीं बताया कि लिटिल स्केलेटन महज सातवीं रैंक पर था। कुछ समय तक स्टोर चलाने के बाद उन्होंने लोगों की मनोवैज्ञानिक सहनशील क्षमता की बुनियादी समझ हासिल कर ली थी। यदि वह वेनरेबल द ब्लेड को तथ्य वैसे ही बता दे जैसे वे थे तो ब्लेड इसे केवल एक मजाक के रूप में लेगा। इसलिए उन्होंने इसके खिलाफ फैसला किया। जैसा कि उन्हें उम्मीद थी, वेनेरेबल द ब्लेड ने अजीब लेकिन विनम्र मुस्कान बिखेरी। यह पौराणिक रैंक नहीं था। क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं? उसने केवल पौराणिक युद्ध के पालतू योद्धाओं से ही उस जबरदस्त भावना को महसूस किया था। इसके अलावा यह पहली बार नहीं था जब उसे स्टोर में किसी प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा का सबूत मिला था। सुनहरे बालों वाली वह रहस्यमयी लड़की और भी अधिक सनकी थी। यहाँ तक कि युआन तियानचेन भी एक चाल में हार गया था। आदरणीय ब्लेड ने आइसक्रीम कोन पकड़ लिया। उसके पास पहले से ही एक था, लेकिन उसे दूसरा लेने में कोई आपत्ति नहीं थी। दरअसल वह एंजॉय करते नजर आए। पिछली बार जब मैं तुम्हारे कंकाल को सिखाने आया था तो उसका कौशल इतना अच्छा नहीं था। वेनरेबल ब्लेड ने अपनी आइसक्रीम चाटी और वरुण से पूछा। उसने अभी जो देखा उसने उसके दिल पर छाप छोड़ दी। वह चाहकर भी इसे भूल नहीं सका। वेनेरेबल द ब्लेड कृपाणों और तलवारों और उससे भी अधिक कौशल के प्रति जुनूनी था। उसे लिटिल स्केलेटन की चाल को गहराई से समझने की इच्छा थी। वरुण ने उस पर नजर डाली। क्या आप इसे सीखना चाहते हैं? मैं छोटे कंकाल को तुम्हें सिखाने दे सकता हूँ। पुराने दिनों में जब लिटिल स्केलेटन ने अभी तक किसी भी कृपाण कौशल में महारत हासिल नहीं की थी, ऐसी कई चीजें थीं जो वेनरेबल द ब्लेड उसे सिखा सकते थे। हालांकि जब से छोटा कंकाल डेमिगॉड दफन में गया, जहां सच्चे देवता और दिव्य देवता उसे प्रशिक्षित करेंगे, छोटा कंकाल छलांग और सीमा से प्रगति कर रहा था। इसने एक महान रैंक कृपाण कौशल भी हासिल कर लिया था, लेकिन अब तक केवल सतह को ही खरोंच पाया था। अन्यथा तभी लिटिल स्केलेटन ने न केवल जी गंगे की बाह काट दी, बल्कि और भी अधिक नुकसान पहुंचाया होता। छोटे कंकाल ने उसे मिटा दिया होगा। एह! आदरणीय ब्लेड को परेशान करने वाली भावना ने जकड़ लिया था। क्या उनका पूर्व छात्र उनका शिक्षक बनेगा? वह अद्भुत चाल एक बार फिर उसके दिमाग में उभरी। एक पल की झिझक के बाद वेनेरेबल द ब्लेड ने सिर हिलाया। जरूर। वरुण आश्चर्यचकित थे कि वेनेरेबल द ब्लेड सहमत होंगे। आखिरकार एक युद्ध पालतू जानवर से कौशल सीखना उस पर अच्छा प्रभाव नहीं डालेगा। हर किसी में इतनी हिम्मत नहीं होती। दूसरी ओर वरुण ने भी यही किया होगा। ताकत ही सब कुछ थी। यह वह सत्य था जो उसने बार बार मृत्यु का अनुभव करने के बाद सीखा था। जीने के लिए आवश्यक ताकत मिलने के बाद ही कोई व्यक्ति प्रसिद्धि का आनंद ले सकेगा। अच्छा, मुझे समय मिल जाएगा। वरुण ने सिर हिलाया। उसने भाई लेंग के बारे में बहुत सोचा। शीर्षक रैंक के शिखर पर प्रत्येक युद्ध का पालतू योद्धा इतना विनम्र नहीं हो सकता। भाई लेंग का भविष्य निश्चित रूप से आशाजनक था। वेनेरेबल द ब्लेड को खुशी थी कि वरुण सहमत हो गया था। उसी समय अन्य बुजुर्ग और जी गंगे वापस आ गए थे। दोनों को सोफे पर बैठे देखकर बुजुर्ग घबराए और आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके। कितनी लाभदायक यात्रा है।
उन्होंने एक महान रैंक वाले युद्ध पालतू जानवर को देखा था। पूरे उपमहाद्वीप जिले में कुछ ही लोगों में वरुण जैसे किसी व्यक्ति को नाराज करने का साहस होगा। आखिरकार उनसे अधिक शक्तिशाली केवल प्रसिद्ध युद्ध योद्धा ही होंगे। लियू परिवार के दो बुजुर्ग बुरी तरह पीले पड़ गए और वे अपने पैरों को कांपने से नहीं रोक सके। उनकी साधना के स्तर को देखते हुए उनके पैर इतने कमजोर नहीं होने चाहिए, लेकिन वे अनियंत्रित रूप से कांपने के अलावा कुछ नहीं कर सके। लियू परिवार के दो बुजुर्गों को रोना आ गया। वरुण के डरावने ढांचे को देखते हुए यह संभावना नहीं थी कि स्टार ऑर्गेनाइजेशन वरुण के खिलाफ एक हताश लड़ाई लड़ने का विकल्प चुनेगा। लियू परिवार को अपने पिछले कार्यों के परिणामों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि स्टार संगठन उस पर काबू पाने में असमर्थ था। लियू परिवार के दो बुजुर्ग असमंजस में थे। इस बीच अन्य बुजुर्गों में से कोई भी लियू परिवार पर खुशी मनाने और हंसने के मूड में नहीं था क्योंकि वे सभी जटिल भावनाओं से ग्रस्त थे। यदि वरुण को ऐसा लगता तो वह सभी प्रमुख परिवारों को एकजुट कर सकता था और उन्हें अपनी निजी ताकत में बदल सकता था। तब तक लोंगजियांग बेस सिटी में केवल एक ही शासक होगा और वह वरुण होगा। यह किसी भी बड़े परिवार के लिए अच्छी बात नहीं हो सकती। हालांकि वे कुछ नहीं कर सकते थे। उनकी एकमात्र उम्मीद जी गैंगे थी जो एक चाल में ही हार गई। स्टार संगठन मूर्ख नहीं था। वे एक लड़की की वजह से वरुण को नाराज नहीं करेंगे। निश्चित रूप से वे अपना चेहरा बचाना चाहते थे, लेकिन उन्हें पहले लागत पर विचार करना था। तुम सब वहां क्यों खड़े हो? बैठ जाओ, वरुण ने उन लोगों से कहा जो जमीन से जुड़े हुए थे। बड़े बूढ़े चौंके। उन्हें विश्वास ही नहीं हो रहा था कि वरुण को नहीं पता कि वे वहां क्यों खड़े हैं। परीक्षण कक्ष में जाने से पहले उन्हें उसके साथ बैठने का विश्वास था। उस समय उनका मानना था कि वरुण और वे एक जैसे हैं। इसके अलावा उन सभी को युद्ध के पसंदीदा योद्धाओं का खिताब दिया गया था, जिन्होंने कई साल पहले अपनी प्रसिद्धि स्थापित की थी। उस समय जब वरुण एक युवा व्यक्ति थे, एक उभरती हुई प्रतिभा थी। पता चला कि यह उभरती हुई प्रतिभा एक राक्षस थी। वह इतना धमकाने वाला था कि वे उसके साथ बैठने से डरते थे। जी गंगे को उन परिवार के बुजुर्गों को मनाने में कोई दिलचस्पी नहीं थी क्योंकि वह इस समय एक जटिल मूड में था। उसने अपना काम पूरा कर लिया था, जो दुकान और उस युवक के बारे में पता लगाना था। बात यह थी कि परिणाम सबसे बुरा था जिसकी उसने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। जी गंगे ने गहरी सांस ली। वह आगे बढ़ा और बैठने के लिए कुर्सी पकड़ ली। श्री सो चलो पहले विकल्प के बारे में बात करते हैं। यह देखकर वरुण अवाक रह गए कि परिवार के बुजुर्गों ने बैठने से मना कर दिया, लेकिन उन्होंने दोबारा ऐसी पेशकश नहीं की। लियू परिवार के अलावा अन्य परिवारों ने ठीक से काम किया था और उनके पास लेने के लिए उसके पास कोई विकल्प नहीं था। यही कारण है कि उन्हें उनके साथ अच्छा व्यवहार करने में कोई आपत्ति नहीं थी। यदि लियू परिवार के सदस्य ही उपस्थित एकमात्र आगंतुक होते तो वह उन्हें बैठने के लिए कहने की जहमत नहीं उठाते। मुझे पहले बताओ कि तुम क्या पेशकश कर सकते हो, वरुण ने जी गंगे से कहा। उसे सबसे पहले बाद वाली बात बतानी थी। जी गंगे ने एक प्रश्न का उत्तर दिया। श्री सु, तुम्हें क्या चाहिए? मुझे लगता है कि आपको पैसे में कोई दिलचस्पी नहीं है।
क्या आपको खजाना चाहिए या मैं एक पालतू जानवर? मुझे पालतू जानवर नहीं चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे पास एक पालतू जानवर की दुकान है, वरुण ने बताया। जी गंगे ने सिर हिलाया। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं थी। यदि वरुण को युद्ध के पालतू जानवर चाहिए होंगे तो वे दुर्लभ होंगे, इन्फर्नो ड्रैगन की तुलना में कहीं अधिक प्रिय होंगे। उन पालतू जानवरों को स्टार ऑर्गेनाइजेशन में भी ढूंढना मुश्किल होगा और वे उन पालतू जानवरों को रखना भी चाहेंगे। जब अच्छी तरह से प्रशिक्षित किया जाता है तो वे लड़ाकू पालतू जानवर नौवीं रैंक के शिखर तक बढ़ सकते हैं और यहाँ तक कि महान रैंक तक भी पहुँच सकते हैं। जहाँ तक खजाने की बात है, जी गंगे ने विचार किया। वे चीजें सस्ती नहीं थीं। वरुण सामान्य खजाने स्वीकार नहीं करेंगे। दूसरी ओर बहुमूल्य खजाने को कोई भी ताकत संजोकर रखेगी। मुझे खजाने की सख्त जरूरत नहीं है, वरुण ने उत्तर दिया। उसे उतनी दिलचस्पी नहीं थी क्योंकि उसने रहस्यमय क्षेत्र में काफी खजाना प्राप्त कर लिया था। कई हथियार एक ही श्रेणी के थे और उसे उनकी जरूरत नहीं थी। उसे परेशानी से गुजरना होगा और उन्हें बेचने के लिए जगह ढूंढनी होगी। चूँकि जी गंगे को नहीं पता था कि क्या पेशकश करनी है, वरुण ने एक सुझाव दिया, मेरी केवल तीन मांगे हैं। उनके बारे में सोचो। सबसे पहले मैं आपको सामग्रियों की एक सूची दूंगा। स्टार ऑर्गेनाइजेशन को आधे साल के भीतर उन सभी को ढूंढना होगा। दूसरा, मुझे स्टार ऑर्गेनाइजेशन के पास मौजूद सभी खजानों की एक सूची दीजिए। मैं ऐसी कई चीजें चुनूंगा जिनमें मेरी रुचि हो सकती है। तीसरा, भविष्य में जब जरूरत पड़े, मुझे स्टार संगठन के कुछ लोगों को मेरे लिए काम करने के लिए संगठित करने में सक्षम होना चाहिए। उन्होंने तुरंत अपनी मांगे बताईं और फिर जी गंगे की ओर देखा। जी गंगे को परेशानी महसूस हुई। वरुण ने बहुत कुछ नहीं मांगा था, लेकिन वह मांग कर रहा था। ठीक है, पहले वाले के लिए हम आपकी पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन कृपया हमें उस कार्य को पूरा करने में सक्षम न होने के लिए क्षमा करें यदि हमें आपके लिए आवश्यक सामग्री कहीं भी नहीं मिल पाती है, जी गंगे ने कहा। वरुण जैसा व्यक्ति सामान्य सामग्री मांगने की जहमत नहीं उठाएगा। जिन चीजों की वह तलाश कर रहा था वे निश्चित रूप से मिलना कठिन थीं या विलुप्त भी थीं। जी गंगे ऐसा कोई वादा नहीं कर सका जिसे वह पूरा नहीं कर सका। सिर हिलाने से पहले वरुण ने एक पल के लिए जी गंगे पर अपनी नजर रखी। सचमुच यह उचित था। जी गंगे ने राहत की सांस ली। हम आपकी दूसरी मांग पूरी करने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन क्या आप हमें उन खजानों की संख्या की कोई सीमा बता सकते हैं जिन्हें आप चुनने की योजना बना रहे हैं, जैसे तीन या कोई अन्य संख्या? कोई बात नहीं, तीन है, लेकिन आपको वादा करना होगा कि मैं स्टार ऑर्गेनाइजेशन में आपके पास मौजूद सभी खजानों में से चुन सकता हूं। अगर मुझे पता चलता है कि आप कुछ छिपा रहे हैं तो डील तोड़ने के लिए मुझे दोष न दें, वरुण ने उसे सावधान किया। जी गंगे ने तुरंत कहा, बेशक हम आपके लिए अपना गोदाम खोलेंगे। हमारे पास खजानों के बारे में सारी जानकारी है और मैं आपको पिछले छह महीनों के भीतर अपडेट की गई सारी जानकारी दिखाऊंगा। हम कोई भी चीज नकली नहीं बनाएंगे।
वरुण ने खर्राटा लिया। उनके पास यह निर्धारित करने का कोई तरीका नहीं था कि क्या वे जानकारी में फर्जीवाड़ा कर रहे थे। उनका मानना था कि उनमें यह क्षमता है क्योंकि जी गंगे ने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया था। वह देखेंगे कि क्या स्टार संगठन स्मार्ट निर्णय लेगा। यदि वे सारे अच्छे खजाने छिपाकर और उसके लिए कूड़े का ढेर छोड़कर उसके साथ मूर्ख जैसा व्यवहार करते तो वह उन्हें एक और सबक सिखाता। वह लालची नहीं था। वह बस कुछ दुर्लभ और अच्छे कार्यों वाला चाहता था। स्क्रॉल जैसा कुछ अच्छा होगा। ये कोई हथियार तो नहीं था, लेकिन काफी उपयोगी था। जहां तक आपकी तीसरी मांग का सवाल है, श्रीमान सु, चिंता न करें। भविष्य में जब आप हमारे क्षेत्र में आएंगे तो हम आपका उच्चतम मानक के साथ स्वागत करेंगे। जी गंगे ने सोचा कि यह सबसे आसान मांग थी। वरुण ने सिर हिलाया। आदरणीय ब्लेड ने एक आह भरी। यहां तक कि स्टार ऑर्गेनाइजेशन ने भी समझौता करना चुना था। स्टार ऑर्गेनाइजेशन ने लड़की को बचाने के लिए कदम उठाया था, लेकिन मुआवजे और माफी के रूप में केवल एक बड़ी राशि का भुगतान करना पड़ा। वरुण उन्हें धमका रहा था। वह जो चाहे कर सकता था क्योंकि उसके पास शक्ति थी। जी गंगे के सामने आते ही परिवार के अन्य बुजुर्ग जटिल विचारों से भर गए। कौन सोच सकता था कि उपमहाद्वीप जिले की सबसे बड़ी ताकत ने लोंगजियांग बेस सिटी के इस जर्जर स्टोर में आत्मसमर्पण कर दिया था। सुपिक को सिर हिलाते देखकर जी गंगे को राहत मिली। श्री सु, क्या मैं अब लड़की को अपने साथ ले जा सकता हूं? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। उसे यहां से ले जाओ। वरुण ने उसकी ओर ऐसे देखा जैसे उसने सबसे मजेदार चुटकुला सुना हो। आपको क्या लगता है कि आप उसे ले जा सकते हैं जबकि आपने मुझे कुछ भी नहीं दिया है? कुमा जी गंगे को भी एहसास हुआ कि यह एक समस्या हो सकती है। उसकी भौहें आपस में जुड़ी हुई थीं। या क्या आप मुझे उसे देखने दे सकते हैं? वरुण ने भौहें सिकोड़ लीं। आखिरकार वह सहमत हो गया। गुस्सा कर देने वाला। यहां इंतजार करें। इतना कहकर वह उठ खड़ा हुआ और भंडार कक्ष में चला गया। अंदर उसने स्क्रॉल खोला और यान बिंग्यू को पेंटिंग से बाहर निकाला। यान बिंग्यू को अत्यधिक सतर्क किया गया था। खड़े होने से पहले उसने चारों ओर नजर दौड़ाई। उसने सीधे चेहरे से वरुण की ओर देखा जैसे कोई चीज उसे डरा नहीं सकती। वरुण ने कहा, स्टार ऑर्गेनाइजेशन आपके लिए आ रहा है। इन शब्दों के बाद उसके चेहरे पर एक जीवंत भाव पुनर्जीवित हो गया और उसकी आंखें चमकने लगीं। वे उसके लिए आ रहे थे। वह आजाद होने वाली थी। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वरुण उसे स्टोर फ्रंट के बजाय इस छोटे से कमरे में ले जा रहा था। वह अभी भी पुस्तक के रहस्यों को छिपाने की कोशिश कर रहा था। यान बिंग्यू ने व्यंग्य किया। वह संगठन को वापस रिपोर्ट करेगी और वरुण के स्टोर के बारे में वह सब कुछ बताएगी जो वह जानती थी। उन्हें यान बिंग्यू ने एक बार फिर अपनी ठंडी अभिव्यक्ति दिखाई। दरवाजा खोलो, उसने आदेश दिया। वरुण को उसके रवैये में बदलाव दिलचस्प लगा, लेकिन वह इसके साथ चला गया। कमरे में तेज रोशनी फैल गई। यान बिंग्यू को फिर से बाहरी हिस्सा देखकर खुशी हुई। हताशा और कारावास का अनुभव करने के बाद ही वह समझ सकी कि स्वतंत्रता कितनी कीमती है। हथियारों का राजा। जैसे ही वह स्टोर फ्रंट में आई, उसने जी गंगे को सोफे पर बैठे देखा। उसे इस बात का एहसास ही नहीं था कि संगठन उसे इतना महत्व देता है।
उन्होंने उसे लेने के लिए एक सदस्य भेजा था। यह कितना रोमांचकारी और रोमांचक था। महोदय, यान बिंग्यू उसके पास दौड़ा। हालाँकि उसकी सूक्ष्म शक्तियाँ सील कर दी गई थीं, फिर भी वह चपलता के साथ आगे बढ़ सकती थी। उसके चेहरे पर अहंकार की कोई झलक नहीं थी। जब वह जी गंगे के सामने खड़ी थी तो वह सम्मान से भरी हुई थी। आपसे मिलकर अच्छा लगा, शस्त्रों के राजा। मुझे खेद है कि मेरी वजह से आपको और संगठन को परेशानी हुई। मैं जानता हूँ कि मौत भी अपराध का प्रायश्चित करने में मेरी मदद नहीं कर सकती। जी गंगे ने उसे घूर कर देखा। निस्संदेह वह जानता था कि यही वह लड़की है जिसके लिए वह यहाँ आया था। माफ़ी मांगते समय उसकी आँखों में ठंडक की चमक उभर आई। वो सही थी। उसके अपराध का प्रायश्चित करने के लिए मृत्यु भी पर्याप्त नहीं थी। आने से पहले उन्होंने सबसे पहले इस बात की जाँच की कि वह लोंगजियांग बेस सिटी क्यों गई थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि वह लोंगजियांग बेस सिटी को एलीट लीग की वैश्विक चैंपियनशिप जीतने के लिए एक कदम के रूप में इस्तेमाल करना चाहती थी। निश्चित रूप से स्टार ऑर्गेनाइजेशन के पास एलीट लीग के लिए कोई कोटा नहीं था। लेकिन यदि आप भाग लेना चाहते थे तो आपको संगठन से अनुरोध करना चाहिए था। संगठन ने शुरू से ही प्रतिस्पर्धा करने के लिए आपके लिए एक आधार शहर में जाने की योजना बनाई होगी और व्यवस्था की होगी। खैर, देखो क्या हुआ। आपको इस सुदूर बेस शहर में आने के लिए बस अपने स्वयं के कनेक्शन का उपयोग करना होगा जहाँ एक भयानक आदमी छिपा हुआ था और अपने पंख फड़फड़ा रहा था। आपने बिना किसी कारण के संगठन के लिए परेशानी खड़ी कर दी। इस खूबसूरत लड़की ने वास्तव में उसे गलत तरीके से रगड़ा, लेकिन उसने अपनी नापसंदगी नहीं दिखाई, तब भी नहीं जब वहाँ बाहरी लोग मौजूद थे। इसका ज़िक्र मत करो। जब तक आप ठीक हैं, जी गंगे ने उदासीनता से उत्तर दिया। यान बिंग्यू को शस्त्रों के राजा से दूर व्यवहार करने की आदत हो गई थी। तथ्य यह है कि जी गंगे वहीं बैठी थी, इससे उसका साहस बढ़ गया था। उसके दिमाग में कुछ आया और उसकी आँखें लाल हो गईं। शस्त्रों के राजा, मैं आपसे विनती कर रहा हूँ, कृपया मेरा बदला लें। ड्रैगन नाइट, स्पीयर डेविल और जियोजू, वे सभी मर गए। उसने उन सभी को मार डाला। वह मुड़ी और वरुण की ओर घूरकर देखने लगी, उसकी आँखों में खुलेआम हत्या का इरादा झलक रहा था। यह विचार कि जियोजू को उसके अपने ही लड़ाकू पालतू जानवर ने कुचल दिया था। यान बिंग्यू को इतना दर्द हुआ कि उसके दिल ने धड़कना लगभग बंद कर दिया था। उसे ऐसा महसूस हो रहा था मानो कोई सुई लगातार उसके दिल में चुभ रही हो और वह अब इसे सहन नहीं कर सकती। इमारत में सन्नाटा छा गया। जब यान बिंग्यू ने अपना आरोप समाप्त किया तो सन्नाटा छा गया। उसने कुछ सेकंड तक इंतजार किया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। वह बता सकती थी कि कुछ गड़बड़ है। उसने अचानक देखा कि जी गंगे के अलावा स्टोर में अन्य शक्तिशाली योद्धा भी थे और वे सभी शीर्षक रैंक पर थे। इतने सारे शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा स्टोर में क्यों एकत्र हुए थे? उनके पहने हुए कपड़ों को देखकर वह बता सकती थी कि वे स्टार संगठन से नहीं थे। उन सभी लोगों के चेहरे पर अजीब भाव थे। यान बिंग्यू ने जी गंगे की ओर रुख किया, केवल यह देखने के लिए कि उसका चेहरा धुंधला हो गया था। महोदय, यान बिंग्यू चकित था। उसकी अंतरात्मा ने उसे बताया कि कुछ गड़बड़ है।
बकवास जी गंगे ने उसे डांटा। वह सच में क्रोधित था और उसकी चीख इतनी शक्तिशाली थी कि हवा भी कांप रही थी। यान बिंग्यू और भी अधिक भ्रमित था। उह, वह क्या होगा? इतनी जोर से चिल्लाओ। वे मरने के लायक थे। यहां तक कि मृत्यु भी उनके सभी अपराधों का प्रायश्चित नहीं कर सकती। जी गंगे ने अपने दांत काटे। ये शब्द यान बिंग्यू के लिए नहीं थे, बल्कि वरुण के प्रति अपना रवैया दिखाने के लिए थे। वह यान बिंग्यू पर क्रोधित था, उसे डर था कि उसके शब्द वरुण को और अधिक आहत करेंगे। अगर गुस्से में आकर उसने उन दोनों को मार डाला तो हालात निश्चित रूप से खराब होंगे। अब से उस बात का जिक्र मत करना। यदि आप इसके बारे में दोबारा बोलेंगे तो आपको स्टार संगठन से बाहर निकाल दिया जाएगा। जी गंगे ने यान बिंग्यू की ओर घूरकर देखा। श्री सु से तुरंत माफी मांगे। यान बिंग्यू ओवो। श्रीमान सु, शस्त्रों के राजा वरुण को मिस्टर सु कहकर क्यों संबोधित करेंगे? वह उसके प्रति इतना विनम्र क्यों होगा? यान बिंग्यू का भ्रम बढ़ता गया और बढ़ता गया। उसने चारों ओर देखा और जल्द ही पाया कि तांग रुयान भीड़ में थी। यह देखते हुए कि यह लड़की एक सहपीड़ित थी, यान बिंग्यू को उस पर भरोसा था। लेकिन इस समय वह तांग रुयान के चेहरे पर एक अजीब भाव देख रही थी। यह एक ऐसा नजारा था जिसे चंद शब्दों में बयां करना मुश्किल था। यान बिंग्यू का दिमाग सुन्न होता जा रहा था। उसे पता नहीं था कि वास्तव में क्या हुआ था, लेकिन वह इतनी समझदार थी कि उसने बताया कि चीजें उस तरह नहीं हो रही थीं जिस तरह उसने उम्मीद की थी। स्टार संगठन को वरुण की पिटाई करनी चाहिए थी और फिर उसे उठाकर उन देहाती लोगों को दिखाना चाहिए था कि संगठन कितना शक्तिशाली है, क्या ऐसा नहीं होना चाहिए? तो फिर वह वरुण से माफी क्यों मांगेंगी? वह पीड़िता थी। सु सु यान बिंग्यू बुदबुदाया। उसे माफी मांगने के लिए कोई शब्द नहीं मिले। जी गंगे अवाक थी। संस्था में प्रशिक्षित एक लड़की ऐसी कैसे हो गई? क्या ऐसा हो सकता है कि पिछले कुछ वर्षों में संगठन में शिक्षा के तरीके गलत हो गए हों? श्री सो वह एक बच्ची है और वह नहीं जानती कि कैसे व्यवहार करना है। कृपया उसे माफ कर दें। मैं उसकी ओर से माफी मांगूंगा। जब हम वापस आएंगे तो मैं उसे अनुशासित करूंगा, जी गंगे ने तुरंत वरुण से कहा। वरुण ने खुद को शांत किया। कोई बात नहीं। जी गंगे ने राहत की सांस ली क्योंकि उसे लगा कि वरुण की हत्या का इरादा कैसे खत्म हो गया। वह यहां एक भी क्षण बर्बाद नहीं करेंगे। यहां रुकें और श्री सु को सुनें। उन पागल कहानियों का दोबारा जिक्र मत करना। श्री सु जो भी तुमसे करने को कहें वह करो, मैं उसके साथ एक समझौते पर पहुंच गया हूं। जब समय मिलेगा, संगठन का कोई व्यक्ति आएगा और आपको ले जाएगा। इस दौरान व्यवहार करें। संगठन के लिए दोबारा समस्या न खड़ी करें। अंतिम वाक्य तक पहुंचते पहुंचते वह स्पष्टतः अधिक गंभीर लग रहा था। उसे इस बात से कोई आपत्ति नहीं थी कि वे स्थानीय शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा वहां मौजूद थे, जो खुले तौर पर दिखा रहे थे कि वह वरुण से डरते थे। यान बिंग्यू ने आश्चर्यचकित होकर उसकी ओर देखा। उसने जो सुना उस पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। यहां रहें? क्या वह मुझे लेने यहां नहीं आया था? जी गंगे ने उससे कुछ नहीं कहा।
जिस लड़की ने संस्था के लिए मुसीबत खड़ी की थी, उसकी अब कदर नहीं की जाएगी। जी गंगे खड़े हुए और वरुण और वेनरेबल द ब्लेड को अलविदा कहा, मिस्टर सु, यदि आप मुझे क्षमा करेंगे। आदरणीय ब्लेड, जब तक हम दोबारा नहीं मिलते। वेनरेबल ब्लेड खड़े हुए और जी गंगे को सिर हिलाया। गॉड स्पीड। वरुण ने हड़बड़ी में कहा, मैंने आपको अभी तक सामग्री की सूची नहीं दी है। जी गंगे को अचानक वह याद आया। उसने अपना सिर थपथपाया। आह, मुझे देखो। क्षमा मांगना। मैं इंतजार करूंगा। वरुण को एक कलम और कागज का एक टुकड़ा मिला और उन्होंने सोलर बुलवार्क के दूसरे स्तर के लिए आवश्यक सामग्रियों को लिख लिया। वह बाद में लिन जिकिंग को देने के लिए वही सूची लिखेंगे ताकि दोनों पक्ष एक ही समय में सामग्री खोज सकें, यह अधिक कुशल होगा। उपमहाद्वीप जिले की सबसे बड़ी ताकत होने के नाते स्टार संगठन तेजी से प्रतिक्रिया करेगा। वरुण ने ये लिस्ट जी गंगे को दी, मुझे सूची की सभी सामग्रियां चाहिए। एक चूक जाओ और तुम्हें दूसरा खजाना चुनने के अवसर के लिए इसका आदान प्रदान करना होगा। जी गंगे आश्चर्यचकित थी। वह सौदे का हिस्सा नहीं था। यह स्पष्ट था कि वरुण को उस पर भरोसा नहीं था और उसे डर था कि वह केवल खोखला वादा कर रहा है। श्री सो चिंता मत करो, हम आपके लिए सामग्री ढूंढने की पूरी कोशिश करेंगे, जी गंगे ने हाँ या ना नहीं कहा। विस्तृत कदमों पर चर्चा के लिए उन्हें वापस जाना पड़ा। प्राथमिकता स्टोर छोड़ना था। इस असंवेदनशील उत्तर के बाद वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं और फिर भी जी गंगे का उत्तर स्मार्ट था। वरुण ने दूसरा प्रश्न किया, आप मुझे खजाना कब दोगे? जी गंगे ने उत्तर दिया, श्रीमान सु, जब भी आप खाली हों तो स्टार ऑर्गेनाइजेशन में आने के लिए आपका स्वागत है। वरुण ने ठंडी सांस ली। तो आप मुझसे कह रहे हैं कि अगर मैं नहीं जाऊंगा तो मैं उन्हें नहीं ले सकता। वरुण के गुस्से ने जी गंगे को डरा दिया। बाद वाले ने तुरंत माफी मांगी, बिल्कुल नहीं श्री सु, यदि आप बहुत व्यस्त हैं तो हम उन्हें आप तक पहुंचा सकते हैं। कल इस समय तक आप मुझे खजानों के बारे में जानकारी दीजिएगा और मैं तीन चीजें चुन लूंगा। आप परसों इसी समय तक मुझे तीनों वस्तुएं पहुंचा देंगे। अगर तुम्हें देर हो गई तो मैं उन्हें लेने तुम्हारे पास जाऊंगा और उसकी लाश भी अपने साथ ले जाऊंगा। जी गंगे पीला पड़ गया। श्री सो पागल मत बनो, मैं वही करूंगा जो मैंने कहा है। जी गंगे के इतने आज्ञाकारी होने के कारण यान बिंग्यू और अधिक भ्रमित हो गया। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वह कोई सपना देख रही है और क्या वह अभी भी पुस्तक के अंदर है। एक व्यक्ति जो शीर्षक रैंक के शिखर पर था, पौराणिक युद्ध के पालतू योद्धाओं के बाद दूसरे स्थान पर था, वह वरुण को देखकर मुस्कुरा रहा था। दुनिया में कुछ ऐसा बदल गया था जिससे यह सब अजीब हो गया था। श्री सो, क्या तुम्हारी मुझसे कोई और मांग है? यदि नहीं तो मैं खुद ही देख लूंगा। जी गंगे दूर जाने के लिए इंतजार नहीं कर सका। चूंकि वह जाने के लिए उत्सुक था, इसलिए वरुण ने अपने प्रवास को लंबा नहीं खींचा। स्टार संगठन में तोड़फोड़ करना उनकी सबसे छोटी रुचि थी, जब तक यह अत्यंत आवश्यक न हो वह इससे बचता था। उपमहाद्वीप जिले में सबसे बड़ी ताकत के रूप में स्टार ऑर्गेनाइजेशन के पास कई संपत्तियां और परिसंपत्तियां थीं।
संगठन को मिटाना आसान था, लेकिन सभी संबद्ध संपत्तियों और व्यवसाय पर कब्जा करना कठिन था। उन व्यवसायों को अन्य टाइकून द्वारा नष्ट कर दिया जाएगा, जो टाइकून के लिए फायदेमंद होगा, लेकिन उन व्यवसायों में काम करने वाले निर्दोष लोगों के लिए हानिकारक होगा। सामान्य कर्मचारियों की छंटनी हो सकती है और परिवार टूट सकते हैं। इसीलिए, जबकि वह दूसरों को हिंसा से हराने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था, वह हर मोड़ पर हिंसा का सहारा लेने को तैयार नहीं था। उसी समय जब कोई बहुत दूर चला जाता था तो वह उतना दयालु व्यवहार नहीं करता था। वह जब भी संभव होगा दूसरों के बारे में सोचेगा, लेकिन अगर वह क्रोधित होगा तो ऐसे विचार उसकी चिंता का विषय नहीं रहेंगे। आखिरकार वह कभी भी दयालु व्यक्ति नहीं था। मेरे पास कहने के लिए और कुछ नहीं है। लेकिन व्यवहार करना याद रखें। वरुण ने जी गंगे पर एक सार्थक नजर डाली। यह कोई चेतावनी नहीं थी, बल्कि ईमानदार सलाह थी। जी गंगे ने एक जबरदस्ती मुस्कुराहट दिखाई, अलविदा कहा और चली गई। वह जाने ही वाला था कि वह भौहें सिकोड़कर रुक गया। उसने आसमान की ओर देखा और देखा कि एक काला बादल धीरे धीरे दुकान की ओर बढ़ रहा है। काले बादल केवल धीरे धीरे सरकते प्रतीत हुए। कुछ सेकंड बाद जी गंगे ने देखा कि बादल कई गुना बड़ा हो गया। कुछ और सेकंड बीत गए। वह पहले से ही विवरण देख सकता था। यह पक्षियों का झुंड था। क्या यह कोई हमला है? जी गंगे के चेहरे पर गंभीर अभिव्यक्ति थी। बेस शहर पर हमले की कगार पर होना एक आश्चर्य की बात थी। हवाई जानवरों से भी कम नहीं। जी गंगे ने मदद के लिए तैयार होकर सूक्ष्म शक्तियां जुटाईं। एक शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा के रूप में सम्मान और शक्ति ही वे एकमात्र चीजें नहीं थीं जिन पर वह विचार करते थे। उनके कंधों पर भी भारी जिम्मेदारी थी। उसे अनगिनत लोगों की प्रशंसा प्राप्त थी, इसलिए उसे उनके जीवन की रक्षा करनी पड़ी। क्या? वरुण जी गंगे को देखने जा रहा था, इसलिए उसने आते हुए काले बादल को भी देखा। उन्होंने तुरंत स्टार प्रिज्म का उपयोग किया और अपनी आंखों पर सूक्ष्म शक्तियां एकत्रित कर लीं। सोलर बुलवार्क की मदद से उनकी दृष्टि में वृद्धि हुई। जल्द ही उन्होंने पहचान लिया कि बादल पक्षियों का झुंड था। डार्क फेदर फीनिक्स, गड़गड़ाहट गौरैया। वरुण हैरान था। डार्क फेदर फीनिक्स और थंडर स्पैरो दोनों पक्षी थे, लेकिन बाद वाले पहले वाले का भोजन थे। वास्तव में अधिकांश पक्षी डार्क फेदर फीनिक्स का भोजन थे। वे दोनों बच्चे एक साथ क्यों रहेंगे? जल्द ही जैसे ही पक्षियों का झुंड करीब आया, वरुण ने मनुष्यों को पक्षियों की पीठ पर घूमते हुए देखा। ये कोई हमला नहीं था। जी गंगे उड़कर पक्षियों के झुंड से निपटने ही वाला था कि तभी उसकी नजर इंसानों पर पड़ी। उसने भीड़ की ओर देखा तो वे लोग एक निश्चित ताकत के थे। इतनी शक्ति के साथ वह शक्ति विदेशी होनी ही थी। अचानक उसके दिमाग में एक नाम उछला। केवल एक ही परिवार थंडर स्पैरो को माउंट के रूप में उपयोग करेगा। वह परिवार यहां क्यों आएगा? काले बादल ने रोशनी को धुंधला कर दिया। पक्षियों का झुंड शक्ति का प्रभावशाली प्रदर्शन करते हुए आया। उनके फड़फड़ाते पंखों से उत्तेजित हवा सड़क पर बहकर प्रलयकारी दृश्य उत्पन्न कर रही थी। जो पत्रकार अभी भी स्टोर के बाहर रुके हुए थे, वे डरे हुए थे। तेज हवा ने उनके द्वारा स्थापित उपकरणों और उपकरणों को पलट दिया था। कुछ लोगों की टोपियां भी हवा के कारण खो रही थीं। उह स्टोर के अंदर वेनरेबल द ब्लेड और परिवार के बुजुर्ग देख पा रहे थे कि सड़क पर क्या हो रहा है।
चूँकि वे अंदर बैठे थे या खड़े थे, इसलिए उन्हें आकाश दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन उन्हें ऐसा महसूस हुआ मानो अंधेरा छा गया हो। ऐसा लगा मानो कहीं से काले बादल निकल आए हों और तूफ़ान चल रहा हो। मौसम में अचानक बदलाव का कारण क्या है? जल्द ही उनमें से कुछ ने बाहर पक्षियों के रोने की आवाज़ सुनी। चीखें तेज नहीं थीं, वास्तव में वे आम लोगों को बमुश्किल सुनाई देते थे। लेकिन युद्ध के पालतू योद्धा कहे जाने के कारण वे शोर को बहुत स्पष्ट रूप से सुन सकते थे, जैसे कि वे पक्षियों के झुंड से घिरे हों। क्या हो रहा है? आश्चर्यचकित होकर वे तेज़ी से दरवाजे की ओर बढ़े। पहली नज़र में ही वे हांफने लगे। इतने सारे पक्षी। सभी असंख्य थंडर स्पैरो आठवीं रैंक तक बढ़ गए थे। थंडर स्पैरो के सामने परिवार के कुछ बुज़ुर्गों की साँसें अटक गईं। क्या वह डार्क फेदर फीनिक्स है? नौवीं रैंक के शिखर पर एक पक्षी। वे हैं। परिवार के बुज़ुर्गों के बाद दरवाजे तक तांग रुयान और यान बिंग्यू थे। टैंग रुयान की पहली प्रतिक्रिया जब उसने डार्क फेदर फीनिक्स को देखा तो उसे सुखद आश्चर्य हुआ। लेकिन उसे तुरंत कुछ चिंताजनक बात सूझी। अगर उसने कभी नहीं देखा होता कि कंकाल क्या करने में सक्षम था तो वह खुशी से झूम उठती और वरुण की नाक की ओर इशारा करके विजी होकर चिल्लाने लगती। कंकाल की शक्ति को देखकर तांग रुयान खुश होने से ज़्यादा चिंतित था। उसे आश्चर्य हुआ कि उसके परिवार के कितने सदस्य आ रहे हैं। वह थंडर स्पैरो की संख्या से बता सकती थी कि यह एक पंख वाली सेना थी। कुल मिलाकर टैंग परिवार के पास पाँच पंख वाली सेनाएँ थीं। पाँचों सेनाओं में पाँच हज़ार थंडर स्पैरो थे और थंडर स्पैरो के सभी स्वामी आठवीं श्रेणी के युद्ध पालतू योद्धा थे। उन आठवीं श्रेणी के युद्ध के पालतू योद्धाओं को आमतौर पर दूरदराज के बेस शहरों में बड़े आलू के रूप में माना जाएगा। हालाँकि वे केवल तांग परिवार की पंख सेना के सदस्य थे। फेदर सेनाएँ जितनी शक्तिशाली थीं, वे सामूहिक विवाद में अधिक उपयुक्त थीं। आमने सामने की लड़ाई के लिए किसी व्यक्ति की ताकत अधिक मायने रखती है। उसे आश्चर्य हुआ कि तांग परिवार के कितने बुज़ुर्ग आए थे। तांग रुयान अपने कपड़े पकड़ रही थी। वह इतनी घबरा गई थी कि उसकी हथेलियाँ पसीने से तर हो गई थीं। एक dark feather phoenix. Venerable Blade उस समय दंग रह गए जब उन्होंने थंडर स्पैरो के सामने सबसे बड़े पक्षी को उड़ते देखा। डार्क फेदर फीनिक्स को बहुत प्रसिद्धि मिली, यह काफ़ी दुर्लभ पालतू जानवर था। पूरे उपमहाद्वीप ज़िले में कुछ ही लोगों के पास डार्क फेदर फीनिक्स थी। सबसे प्रसिद्ध तांग परिवार का व्यक्ति था। इसलिए वेनरेबल द ब्लेड को एहसास हुआ कि डार्क फेदर फीनिक्स को देखने के तुरंत बाद कौन आ रहा था। उसे टैन परिवार की उस लड़की की याद आई जो वरुण के स्टोर में रहती थी। आदरणीय ब्लेड ने लड़की पर एक नज़र डाली। टैन परिवार को खबर मिल गई होगी और वे उसके लिए आ रहे थे। वरुण ने अभी अभी स्टार ऑर्गेनाइजेशन से जी गंगे की देखभाल की थी और फिर टैन परिवार आ गया। वेनरेबल ब्लेड ने अपने होंठ सिकोड़ लिए और पीछे से वरुण की ओर देखा। वरुण उपद्रव मचाने में बहुत अच्छे थे। सबसे पहले उसने उपमहाद्वीप ज़िले की सबसे बड़ी ताकत को उकसाया और फिर उसने एक प्राचीन परिवार को गलत तरीके से परेशान किया। आदरणीय ब्लेड को एहसास हुआ कि वह वास्तव में गलत दिन पर आया था। इस दिन उसने मौजमस्ती में शामिल होने के अलावा कुछ भी हासिल नहीं किया था। डार्क फेदर फीनिक्स, क्या वे तांग परिवार से हैं? मुझे भी ऐसा ही लगता है।
मैंने उनके बारे में सुना है। परिवार के अन्य बुजुर्ग कानाफूसी कर रहे थे। किन शुहाई भ्रमित थी। क्या उस दिन कुछ खास था? वह समझ सकता था कि स्टार संगठन यह कदम क्यों उठाएगा, लेकिन टैंग परिवार वहां क्यों जाएगा? वरुण ने फुसफुसाहट सुनी। तांग परिवार? दिलचस्प। उसने तांग रुयान की ओर देखा। अंततः वह उसका उपयोग कुछ व्यावहारिक पाने के लिए कर सकता था। इस बीच डार्क फेदर फीनिक्स नीचे की ओर तब तक उड़ता रहा जब तक कि वह हवा में मंडराना बंद नहीं कर दिया। डार्क फेदर फीनिक्स के पंखों का फैलाव 100 मीटर से अधिक था, जिसने कई दुकानों की रोशनी को फीका कर दिया था। अन्य दो नौवीं रैंक के युद्ध पालतू योद्धाओं और थंडर स्पैरो के झुंड के साथ सड़क पर किसी भी जगह पर कोई रोशनी नहीं दिख सकती थी। पक्षियों का झुंड रुक गया। स्टोर के बाहर मौजूद पत्रकार डर से कांप रहे थे। कुछ लोगों ने सुरक्षा पाने के लिए वरुण के पास भागने की भी योजना बनाई। हालांकि वरुण और युद्ध के पालतू योद्धा शीर्षक वाले लोग दबाव का एक अन्य स्रोत थे। पत्रकारों ने योजना छोड़ दी और दीवारों के करीब पहुंच गए। पत्रकारों की एक निश्चित संख्या बिल्कुल युद्ध संवाददाताओं की तरह थी, क्योंकि वे अभी भी उस महत्वपूर्ण क्षण में तस्वीरें लेना नहीं भूले थे। डार्क फेदर फीनिक्स और थंडर स्पैरोज के रुकते ही पूरी सड़क पर दमघोंटू माहौल छा गया। सड़क पर लोग स्तब्ध थे। चिल्लाना। डार्क फेदर फीनिक्स को बुलाया गया। तीखी चीख एक अदृश्य और अमूर्त तेज ब्लेड की तरह थी। सड़क पर उन इमारतों के शीशे टूट गए जो पालतू जानवरों की दुकान का हिस्सा नहीं थे। सड़क पर आम आदमी अपना सिर ढक लेते थे। उस पक्षी की आवाज ने उन्हें लगभग बेहोश कर दिया था। हम तांग परिवार से हैं। पिक्सी पेट स्टोर का मालिक कौन है? बाहर आओ, थंडर स्पैरो में से एक पर खड़ा एक आदमी चिल्लाया। वह व्यक्ति एक दृढ़ व्यक्तित्व वाला व्यक्ति था। उसने अपनी बाहें अपनी छाती के सामने क्रॉस कर ली थीं। वह बिना किसी उपकरण की मदद के थंडर स्पैरो के मुलायम पंखों पर खड़ा रहने में सक्षम था। वह नीचे सड़क देखने के लिए नीचे देख रहा था। परिवार के बुजुर्ग आश्चर्य से वरुण को देखने लगे। यह सच था। वे लोग तांग परिवार से थे, जो उपमहाद्वीप जिले के चार प्राचीन परिवारों में से एक था। वे वहां वरुण के लिए गए थे। इस शैतान ने टैंग परिवार को परेशान करने के लिए क्या किया है? वरुण ने इमारतों पर लगे शीशे टूटते हुए देखे। वह बता सकता था कि तेज चीख के कारण कुछ लोगों की आंखों और कानों से खून बह रहा था। उसकी आंखों में शीतलता की चमक उभर आई। वह इसे रेत नहीं सका। इसे खत्म करें, वरुण ने ठंडे स्वर में कहा। उस उग्र आवाज ने जी गंगे, वेनेरेबल द ब्लेड, बुजुर्गों और तांग रुयान को भयभीत कर दिया। वे सभी जानते थे कि वरुण ऐसा कर सकते हैं, लेकिन यह तांग परिवार था। क्या वह उनके साथ ऐसा कर सकता है? नन्हा कंकाल वरुण के बगल में खड़ा था। आदेश सुनते ही छोटे कंकाल ने उसकी ओर देखा और फिर सड़क के ऊपर आकाश में विशाल डार्क फेदर फीनिक्स की ओर देखा। लिटिल स्केलेटन की आंखों के सॉकेट में एक लाल रंग की चमक उभर आई। चमक तब तक और तेज होती गई जब तक कि ऐसा लगने लगा जैसे आग के दो गोले आंख की कोटरों में जल रहे हों। लिटिल स्केलेटन से हत्या का एक मजबूत इरादा उत्सर्जित हुआ था। यह महसूस करते हुए कि पौराणिक रैंक का कंकाल फिर से कार्रवाई करने जा रहा था, परिवार के बुजुर्ग डर के मारे किनारे हो गए। आदरणीय ब्लेड और जी गंगे किसी अन्य की तरह ही भयभीत थे।
रास्ते में खड़े होने की हिम्मत न करते हुए वे जगह बनाने के लिए किनारे पर चले गए। यान बिंग्यू फिर से चकित हो गया। उसने पहले भी कंकाल को हरकत करते हुए देखा था। निश्चित रूप से यह अविश्वसनीय रूप से शक्तिशाली था। फिर भी वेनरेबल द ब्लेड और किंग ऑफ आर्म्स इतने डरे हुए क्यों थे? इसे खत्म करें। अचानक छोटे कंकाल के पैरों के नीचे से हवा की एक धारा फैल गई। छोटा कंकाल अचानक हवा में गायब हो गया और जमीन से करीब सौ मीटर ऊपर आकाश में फिर से उभर आया। लिटिल स्केलेटन ने जो हड्डी का ब्लेड पकड़ रखा था, उसमें गहरे रंग की चमक की एक अतिरिक्त परत थी। छोटे कंकाल के पीछे कंकाल राजा की आकृति थी जो धीरे धीरे अस्तित्व में आ रही थी। क्रूर और बर्बर डार्क फेदर फीनिक्स ने अपनी आंखें मूंद लीं। एक भयानक एहसास था। डार्क फेदर फीनिक्स को लगा कि उसका खून जम गया है और उसके पंख खड़े हो गए हैं। लेकिन यह देखते हुए कि यह नौवीं रैंक के शिखर पर एक युद्ध पालतू जानवर था, डार्क फेदर फीनिक्स जल्दी से समायोजित करने में सक्षम था। बूम! उसके पंखों से गहरे भूरे रंग की ऊर्जा रिसकर उसके पूरे शरीर में प्रवाहित हो रही थी। ऊर्जा मृत्यु की गंध से भरी थी। डार्क फेदर फीनिक्स को मरे हुए परिवार के आधे पालतू जानवर के रूप में गिना जा सकता है और इस प्रकार उसने मरे हुए कुछ कौशलों में महारत हासिल कर ली है। अचानक डार्क फेदर फीनिक्स के सामने एक क्रूर और भूरे रंग की खोपड़ी दिखाई दी। खोपड़ी ने अपना मुंह खोला, मानो छोटे कंकाल को निगलने की कोशिश कर रही हो। छोटे कंकाल ने अपनी जलती आंखों से खोपड़ी को देखा। इसके बाद छोटे कंकाल ने अपनी काली हड्डी का ब्लेड उठाया और उसे बड़ी ताकत से घुमाया। ब्लेड से निकलने वाली तलवार की रोशनी से हवा कांप उठी। अंधेरे ऊर्जा द्वारा गठित एक खतरनाक ड्रैगन की तरह तलवार की रोशनी एक सीधी रेखा में डार्क फेदर फीनिक्स की ओर बढ़ी। उह! डार्क फेदर फीनिक्स पर खड़े बूढ़े व्यक्ति को भी खतरे का एहसास हो रहा था। चौंककर बूढ़े व्यक्ति ने तुरंत सूक्ष्म शक्तियां जुटाईं। एक विशाल घूमती हुई ढाल जो 100 मीटर से अधिक के व्यास के साथ एक सूक्ष्म शक्ति मैट्रिक्स के आकार में थी, डार्क फेदर फीनिक्स के सामने अस्तित्व में आई। टकराना। एस्ट्रल पावर मैट्रिक्स का लुक शानदार था। हालांकि इसने अभी आकार लिया ही था कि अंधेरे तलवार की रोशनी इसके संपर्क में आई और इसे कुचल दिया। तलवार की रोशनी बिना किसी रुकावट के जलती रही। इसे रोकने के लिए और कुछ नहीं था। टकराना। जब तलवार की काली रोशनी उस पर पड़ी तो भूरे रंग की खोपड़ी चिल्ला उठी। तलवार की रोशनी खोपड़ी को भेदते हुए डार्क फेदर फीनिक्स की गर्दन पर गिरी। एक तीव्र चीख आकाश में गूंज उठी। दुकान के पास खड़े लोगों को लगा कि आसमान से कुछ बरस रहा है। उन्होंने करीब से देखा। उन्हें आश्चर्य हुआ, यह खून की बारिश थी। खून की बूंदें जमीन पर गिर गईं। देखते ही देखते खून की बारिश ने पूरी सड़क को दागदार कर दिया। लिटिल स्केलेटन के साथ व्यक्तिगत रूप से लड़ाई का अनुभव करने के बाद भी जी गंगे अभी भी भयभीत था। साथ ही वह इस बात से हैरान था कि जब टैंग परिवार अभी अभी आया था तो वरुण हिंसा का सहारा लेगा। परिवार के अन्य बुजुर्ग बड़ी मुश्किल से अपना आश्चर्य छुपाने की ताकत जुटा सके। हालांकि उन्होंने कई बार देखा था कि छोटा कंकाल क्या कर सकता है, फिर भी वे शांत रहने में असमर्थ थे। छोटा कंकाल भयानक था। वरुण ने आसमान की ओर देखा। उसकी आंखों में ठंडक बरकरार रही। वे विशाल पक्षी अभी भी आकाश को निहार रहे थे।
एक दिन वह छोटे कंकाल को अपने ब्लेड से दुनिया के सारे अंधेरे को दूर कर देगा। जैसे ही डार्क फेदर फीनिक्स रोया और खून बहने लगा, अन्य दो लोग जो फीनिक्स के बगल में उड़ रहे युद्ध के पालतू जानवरों पर खड़े थे, भयभीत हो गए। उन्हें कंकाल के अस्तित्व का आभास पहले ही हो गया था, लेकिन वे यह नहीं बता पाए थे कि यह कंकाल कितना खतरनाक है। यह कल्पना करना कठिन था कि इतनी अशुभ ऊर्जा छोटे कंकाल के अंदर छिपी हुई थी। जिस बात ने उन्हें सबसे अधिक क्रोधित किया, वह यह थी कि कंकाल और दुकान के मालिक ने उन पर हमला शुरू करने का साहस किया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मार डालो। आज कोई बच नहीं सकता। मैं इस जगह को खून से भिगो दूँगा। दोनों पागल हो रहे थे। वे बता सकते थे कि स्टोर में कई शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा एकत्र थे। युद्ध के पसंदीदा योद्धाओं में से दो अपनी ताकत को अच्छी तरह से छिपा रहे थे। लेकिन वे दोनों सर्वश्रेष्ठ शीर्षक रैंक के शिखर पर होंगे, जो उनके समान ही था। लेकिन टैंग परिवार की ओर से शीर्षक रैंक के शिखर पर तीन थे। साथ ही फेदर आर्मी और टैक्टिक आर्मी भी थी। टैंग परिवार जवाबी कार्रवाई करने के लिए कृत संकल्प था, भले ही स्टोर में शीर्षक रैंक के शिखर पर और भी अधिक पालतू योद्धा छुपे हुए हों, यह सब इसलिए क्योंकि टैंग परिवार की गरिमा अजय थी। एक हज़ार थंडर स्पैरो ज़ोर ज़ोर से रोने वाले दोनों के शब्दों से प्रेरित थे। पक्षी थंडर परिवार के थे। जैसे ही उनमें से एक हज़ार लोग एक साथ रोए, ऐसा लगा मानो आकाश में गड़गड़ाहट हो रही हो। भगवान नहीं, वे पूरी सड़क को नष्ट करने जा रहे हैं। टैंग परिवार के इस कदम से परिवार के बुज़ुर्ग डर गए। अगर एक हज़ार थंडर स्पैरो सड़क पर उड़ जाएँ तो परिवार के बुज़ुर्ग भी बच नहीं पाएँगे। इसके अलावा वह पक्षी दल शीर्षक रैंक के शिखर के बराबर शक्ति जुटाने में सक्षम था। यहाँ तक कि परिवार के उन बुज़ुर्गों के लिए भी इसे झेलना कठिन होगा। यही कारण है कि टैंग परिवार थंडर स्पैरो को अपनी सवारी के रूप में और एक सेना बनाने के लिए उपयोग कर रहा था। यह समरूप दिखने के कारण नहीं था। ऐसा इसलिए था क्योंकि थंडर स्पैरोज एक दूसरे की ताकत साझा कर सकते थे। जी गंगे और वेनेरेबल द ब्लेड भी पीले पड़ गए। उन्हें कभी नहीं लगा था कि तांग परिवार इतनी सीधे तौर पर हिंसा का सहारा लेगा। इस हमले का असर आसपास की सड़कों पर भी पड़ सकता है। हमले से उत्पन्न झटके कुछ इमारतों को नष्ट करने के लिए पर्याप्त थे। ढहती इमारतें सड़क पर आम लोगों को आसानी से नुकसान पहुंचाएँगी। आदरणीय ब्लेड झिझक रहा था। वह जानता था कि वरुण के स्टोर में सुनहरे बालों वाली रहस्यमयी लड़की अभी तक सामने नहीं आई है और वह वास्तव में एक महान युद्ध योद्धा थी। टैंग परिवार पूरी ताकत लगाने वाला था। वह इस बात को लेकर झिझक रहे थे कि उन्हें शांतिदूत के रूप में कार्य करना चाहिए या नहीं। जब वह निर्णय लेने का प्रयास कर ही रहा था, तभी उसे महसूस हुआ कि कोई उसके पीछे से आ रहा है। जैसे ही उसे उपस्थिति का एहसास हुआ, उसकी रीढ़ में ठंडक दौड़ने लगी। यह ऐसा था मानो बर्फ जैसा ठंडा हाथ उसकी पीठ को चीर रहा हो और फिर उसकी रीढ़ को ऊपर से नीचे तक सहला रहा हो। भयानक और दुर्जय। आदरणीय ब्लेड को यह जानने के लिए पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं पड़ी कि एक शक्तिशाली व्यक्ति वहाँ से गुजर रहा था। उसने ताकत बढ़ाई और अपना सिर घुमाया। सुनहरे बाल उछलकर उसकी नजरों में आ गए। वह ये थी। आदरणीय ब्लेड ने अपनी आँखें मूंद लीं।
उसी समय परिवार के अन्य बुजुर्गों, किन शुहाई और जी गंगे ने भी अतिरिक्त उपस्थिति महसूस की थी। उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो दुकान में सुनहरे बालों वाली एक लड़की खड़ी थी। चूँकि उन्होंने उसे पहले कभी नहीं देखा था, उसके अस्तित्व ने उन्हें आश्चर्यचकित कर दिया था। उन्हें वे कमरे याद आ गए जिनकी वे जांच नहीं कर सके थे और इस स्टोर के पीछे के कई रहस्य याद थे। लड़की का भी स्टोर से था संबंध। वह वरुण की ही उम्र की लग रही थी। जब वे सोच रहे थे, जोआना दरवाजे के करीब चली गई थी। उसने पक्षियों के झुंड को देखा और फिर वरुण से पूछा, क्या तुम्हें किसी मदद की जरूरत है? वरुण को उम्मीद नहीं थी कि वह खुद ही बाहर आ जाएंगी। क्या आप उन तक पहुंच सकते हैं? वरुण ने पूछताछ की। सच कहा जाए तो छोटा कंकाल अकेले ही टैंग परिवार की देखभाल कर सकता था। एक कौशल के साथ लिटिल स्केलेटन नौवीं रैंक पर मरे हुए कई दासों को मदद के लिए बुलाएगा। यहां तक कि एक सामूहिक झगड़े में भी छोटा कंकाल अकेले ही एक हजार लोगों से आसानी से लड़ सकता था। फिर भी एक सामूहिक लड़ाई से आसपास के निवासियों को बहुत नुकसान होगा और कई निर्दोष लोग आहत होंगे। निर्दोष लोगों को शामिल करने से बचना सबसे अच्छा होगा। बिल्कुल, जोआना ने सिर हिलाया। वह केवल इसलिए बाहर आई क्योंकि उसे एक संदेश मिला था। संदेश यह था कि कोई स्टोर पर हमला करने की कोशिश कर रहा था। टैंग परिवार का लक्ष्य पूरी सड़क थी और सबसे महत्वपूर्ण बात, वह दुकान जिसने सड़क की अधिकांश जमीन पर कब्जा कर लिया था। एक कर्मचारी के रूप में जोआना को स्वाभाविक रूप से एक संदेश प्राप्त होगा। जोआना उन क्षेत्रों को हरे रंग में रोशन देख सकती थी जहां वह पहुंच सकती थी। रंग स्टोर के क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता है। जमीनी स्तर पर क्षेत्र सीमित था, लेकिन ऊर्ध्वाधर आयाम के संबंध में स्टोर का क्षेत्र 1000 मीटर से अधिक तक बढ़ सकता है। टैंग परिवार स्टोर को निशाना बना रहा था और विशाल सेना जमीन से लगभग दो से तीन सौ मीटर ऊपर थी, जो सीमा के भीतर थी। वरुण ने कुछ सोचा। उन्होंने स्टोर के क्षेत्र की भी कल्पना की और जल्द ही देखा कि स्टोर के ऊपर का हवाई क्षेत्र भी हरे रंग में चमक रहा था। टैंग परिवार उसके क्षेत्र में घुसपैठ कर रहा था। क्या आप लड़ाई के प्रभाव को कम कर सकते हैं? वरुण ने पूछा। जोआना ने सिर हिलाया। वे छोटे कीड़े अभी भी मुझसे लड़ने के लायक नहीं हैं। अच्छा, इसीलिए वरुण ये पूछ रहे थे। तीनों नेताओं को बख्श दो, दूसरों को मार डालो।